Hey everyone, this is Chandni Tenani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलती है स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ अगर आप different courses like spoken English course, NTSC, Olympiad, English medium के वीडियोस, IIT, NEET, JAP, CAP किसी के लिए भी प्रिपेयर करना चाहते हो, डेफिनेटली सारे वीडियोस जो हैं वो हमारे चैनल पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध हैं। ऑल्सो अगर आप चाहते हो कि ये सारी चीज़ें आप बहुत ही आसानी से एक्सप्लोर या एक्सेस कर सकें तो प्लीज़ विजिट कीजिए magnetbrains.com जो कि हमारे चैनल की वेबसाइट है। तो ये सब चीज़ें, वेबसाइट कैसे विजिट करना है, वीडियोस को कैसे एक्सेस करना है, वो सब कुछ इन डिटेल मैं आपको बताऊंगी, बट कब, इस वीडियो के एंड में। बट राइट now हम स्टार्ट कर सकते हैं आज का टॉपिक जो कि होगा एक और complete chapter revision of the next chapter, और वो है the necklace. यानी कि यहाँ पर एक ऐसी कहानी है जो कि आपकी second book Footprints Without Feet में दी गई है, and this is about a necklace. Now this is something जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। यहाँ पर आप पूरी कहानी पढ़ते चलोगे, पढ़ते चलोगे, पढ़ते चलोगे, बट जो आखिरी में आपको सरप्राइज मिलेगा या शॉक मिलेगा वो तो तभी पता चलेगा, तब आप ऐसे हो जाओगे कि अरे बाप रे ये कैसी एंडिंग थी। जिन बच्चों ने ऑलरेडी कहानी पढ़ी हुई है उन्हें तो पहले से ही पता होगा भाई कि क्या होने वाला है स्टोरी में, बट जिनको नहीं पता है फॉर श्योर आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग कहानी होने वाली है। ऑल्सो इस पूरी स्टोरी में कई ऐसे शब्द आएंगे जो बड़े डिफिकल्ट हैं या डिफरेंट हैं, तो उन सबको हम बारी बारी करके पढ़ लेते हैं और पूरा चैप्टर जो है आपको फाइनली रिवाइज करने को मिलेगा इस पर्टिकुलर वीडियो में। सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि हम बात किसके बारे में करने वाले हैं, फिर मैं आपको पूरी स्टोरी बताऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं एक छोटे से इंट्रोडक्शन के साथ। सो ऑथर है गाय डी मॉपसांट, यानी किसने लिखा है स्टोरी को, Guy de Maupassant. The story is about Matilda, जो कि क्या है, एक प्रिटी लेडी है। तो ये कहानी मटिल्डा के बारे में है जो कि एक बहुत ही खूबसूरत सी लेडी है, और ये भी एक रीज़न है जिस वजह से आपको पूरी कहानी में पता चलने वाला है कि आगे क्या होगा, ठीक है। तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, but she was always unhappy, हमेशा दुखी रहती थी, हमेशा रेस्टलेस रहती थी, कभी भी किसी चीज़ में उनको ऐसा नहीं लगता कि अरे बाप रे मेरे पास ये है या नहीं, एवरीथिंग हमेशा क्या है भाई, इनको हमेशा उदास रहना है। और उदास क्यों रहती थी उसका रीज़न आपको आगे जाके मिलने वाला है। The story has an ironic ending, और इस कहानी की जो एंडिंग है ना बहुत ही अलग है, इट इज़ वेरी आयरॉनिक, यानी कि आपको ये पता चलेगा कि अरे बाप रे ये क्या हो गया, हमने तो कुछ और सोचा था और एकदम से स्टोरी ऐसे चेंज हो गई, तो आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। सो इस तरीके से कहानी में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, सब कुछ आपको पता चलेगा just in few seconds. Clear? Okay, चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। सो लेखक है गाय डी मॉपसांट, और कहानी जो है वो मटिल्डा नाम की एक खूबसूरत महिला की है जो कि हमेशा दुखी रहती है, हमेशा वो दुखी है। क्यों दुखी है वो आपको पता चल जाएगा। कहानी एक विडंबनापूर्ण अंत के साथ खत्म होती है, यानी कि आपको जो अंत मिलेगा ना इस कहानी का बहुत ही अलग मिलेगा, आपको ऐसा लगेगा कि अरे बाप रे ये क्या हो गया। क्लियर? ओके, चलिए अब स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। So Matilda, one of those pretty young ladies, Born as as if through an error of destiny into a family of clerks, had no dowry, no hopes, no means of becoming known, loved, married by a man either rich or distinguished. तो अब ये जो पर्टिकुलर स्टोरी है किसकी भाई, मटिल्डा के बारे में, राइट। सो ये जो मटिल्डा है ये, अम, उन खूबसूरत महिलाओं में से एक है जो कि यू नो किस्मत के खराब होने की वजह से पैदा होते हैं, यानी कि कुछ तो गलती थी किस्मत में जिस वजह से पैदा हो जाता है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वो थी तो बहुत खूबसूरत, बट वो ऐसे घर में पैदा हुई थी जो बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली थी, यानी क्लर्क्स के खानदान में ये पैदा हुई हैं। तो इनका ऐसा था कि भैया मैं इतनी खूबसूरत हूँ, ब्यूटीफुल हूँ, तो मुझे ना एक रिच घर में पैदा होना चाहिए था जहाँ मैं अच्छे अच्छे कपड़े पहन पाऊँ, अच्छी अच्छी ज्वेलरी पहन पाऊँ, यू नो बिल्कुल अलग ही मेरी लाइफ हो, लग्जूरियस थी। तो वो चीज़ इनके दिमाग में चलती रहती थी। तो इसीलिए she was like born because of an error of destiny, यानी कि किस्मत की खराबी की वजह से, गलती की वजह से उनका जैसे बर्थ हुआ ऐसा लगता था। Into a family of clerks, किन की फैमिली पैदा हुई है जहाँ पे क्लर्क्स हैं, सब क्लर्क्स की जॉब करते हैं। हैड नो डाउरी, इनके पास पैसा तो था नहीं बिकॉज वो इतनी मिडिल क्लास फैमिली को थी, तो इतना पैसा भी नहीं था कि दहेज देकर यू नो एक अच्छे बड़े घर में शादी कर ले, वो भी चीज़ नहीं थी। कोई उम्मीद भी नहीं थी, नो होप्स नो मीन्स, और ना ही कोई तरीका था ऑफ बिकमिंग नोन कि भैया वो फेमस हो जाए तो लोग उनको जाने, या फिर लव्ड और married by a man either rich और डिस्टिंग्विश, या फिर कुछ ऐसा हो जाता कि यू नो एक कोई पर्सन जो लड़का बहुत पैसे वाला है उनको इनसे प्यार हो जाता, या फिर कोई बहुत ही पैसे वाली फैमिली में इनकी शादी हो जाती, ऐसा कुछ नहीं हो सकता था। क्यों? क्योंकि इनके पास खुद पैसा नहीं था, तो इनके पास तरीके भी नहीं थे कि यू नो वो एक रिच फैमिली में जा सके। ले देखिए मटिल्डा की हमेशा से ख्वाहिश थी पैसे वाला होना। She allowed herself to marry a petty clerk in the office of the Board of Education. और फिर वो अलाउ कर देती है अपने आप को कि भाई मेरे पास ना तो पैसा दहेज देने के लिए, ना ही ऐसा कोई तरीका जिससे मेरा अमीर घर में शादी हो जाए। तो इसीलिए वो जो है फाइनली डिसीजन लेती हैं कि शादी भी कर रही है वो किसमें, एक क्लर्क की फैमिली में। और इनके जो हस्बैंड हैं वो एक मामूली से क्लर्क हैं, कहाँ पर, in the office of board of education. She is simple but unhappy, normal है, मतलब नॉर्मल लाइफ जी रही है, बट ना बहुत नाखुश रहती है, अनहैप्पी रहती है। Suffered incessantly, feeling herself born for all delicacies and luxuries. और incessantly का मतलब होता है लगातार, तो वो लगातार सफर करती रहती है, अपने में परेशान रहती है कि उनको यही लगता है कि यार पैसा होना चाहिए मेरे पास, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, अब सब कुछ है नहीं, तो वो उसी चीज़ को देख देख के लगातार परेशान होती रहती है। फीलिंग हरसेल्फ, उनको ऐसा लगता है जैसे she is born for all delicacies and luxuries, जैसे कि जो, जो भी डेलिकेसीज हैं, जो भी अच्छा अच्छा खाना है, यू नो बिल्कुल अलग टॉप क्विजीन का, वो सब खाने के लिए वो बनी है या वो लग्जूरियस लाइफ जीने के लिए बनी है, हमेशा उनको यही लगता है। बट ऐसा सब कुछ हुआ नहीं, तो इसीलिए वो क्या रहती थी, हमेशा दुखी रहती थी। क्लियर? अब कई शब्द हैं, इन सबके मीनिंग्स देख लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बारी बारी करके हिंदी में बताऊंगी। क्लियर? ऑलराइट।
सबसे पहले है एरर। एरर का मतलब क्या होता है? कोई गलती और मिस्टेक यानी कोई भूल। क्लर्क क्या होता है भाई, आप देख लीजिए, a person employed in an office और bank to keep records, accounts and undertake other routine administrative duties. यानी कोई एक पर्सन जो कि किसी ऑफिस में या किसी बैंक में इसीलिए हायर किया जाता है ताकि वो रिकॉर्ड्स, अकाउंट्स या जो भी चीजें वो मेंटेन कर सके। सॉर्ट ऑफ जो मुंशी वाला काम होता है ना, दैट इज क्लर्क। डाउरी क्या है? एन अमाउंट ऑफ प्रॉपर्टी और money brought by a bride, एक दुल्हन द्वारा, to her husband on their marriage. यानी जब एक दुल्हन जो है वो अपने हस्बैंड के लिए या पति के घर के लिए पैसा या चीजें लेके आती है, यानी जिसे हम दहेज के नाम से जानते हैं, उसे डाउरी कहा जाता है। क्लियर? ओके, नेक्स्ट वर्ड पे आ जाते हैं जो कि है पेटी। पेटी मतलब ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, ट्रिवियल, क्षुद्र, यानी मामूली सा कोई क्लर्क ऐसा बताया यहाँ पर। इंसेसेंटली यानी कंटिन्यूसली, लगातार परेशान रहती थी ये। और डेलिकेसीज एक चॉइस ऑफ एक्सपेंसिव फूड, यानी व्यंजन जो बहुत ही पैसे वाले और you know अलग टाइप के टॉप मोस्ट व्यंजन होता है ना, डेलिकेसीज उन्हें कहा जाता है। क्लियर? ओके, चलिए आगे पढ़ते हैं इसको हिंदी में। सो मटिल्डा उन सुंदर युवा महिलाओं में से एक जो कि भाग्य की त्रुटि के माध्यम से पैदा हुई थी। तो वो एक ऐसी महिला थी, मतलब उन महिलाओं के ग्रुप में से थी जिनका माना जाता था कि you know इनकी भाग्य में पक्का कुछ गलती थी इसीलिए बर्थ हो गया, ऐसे घर में इस वजह से उनका you know पैदा हुई है, वो ऐसा बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वो क्लर्कों के परिवार में पैदा हुई थी, दहेज भी नहीं था उनके पास देने के लिए, ना ही उनको कोई उम्मीद थी कि वो प्रसिद्ध हो जाएं या कुछ you know ऐसा कोई साधन भी नहीं था उनके पास, ना ही ऐसा कुछ होने वाला था कि वो एक अमीर या प्रतिष्ठित व्यक्ति से शादी होने की उम्मीद रख पाए। तो ले दे के उनके पास ना कुछ तरीका ही नहीं था जिससे वो you know पैसे वाली हो सके, इसीलिए वो ऐसा सोचती थी कि वो you know भाग्य की त्रुटि की वजह से पैदा हुई है, ये पैसा है ही नहीं तो यार क्या ही मतलब हुआ। क्लियर? और इसीलिए वो खुद को अनुमति दे देती हैं कि वो शिक्षा बोर्ड के कार्यालय में एक छोटे से क्लर्क से शादी कर लें। वह सरल जिंदगी जी रही थी लेकिन दुखी थी, लगातार पीड़ित थी। सभी व्यंजनों और विलासिता के लिए खुद को पैदा हुआ महसूस करना उनका दिमाग में चलता रहता था। यानी उनको हमेशा लगता था कि मैं पैसे वाली चीज़ों के लिए पैदा हुई हूँ, मैं you know born ही इसलिए हुई हूँ क्योंकि मेरे पास पैसा होना चाहिए, एवरीथिंग। उनके दिमाग में हमेशा यही सब चीज़ें चलती रहती थी। Suffered from the poverty of her apartment, shabby walls, worn chairs, all these things tortured and angered her. और हमेशा वो जब भी अपने घर की you know दीवारों को देखती थी, वो शैबी यानी कि बहुत ही बुरी कंडीशन में हो रखी थी घर की दीवारें, या कभी भी देखती थी ऐसी कुर्सियां रखी हैं जो इतनी यूज हो गई हैं कि वो खराब हो चुकी हैं, all these things tortured and angered her. और अपने घर में यही चीज़ें देख देख के, या सॉर्ट ऑफ कह सकते हैं कि जो गरीबी थी उनकी, मिडिल क्लास फैमिली है उनकी, तो वो चीज़ें देख देख के ना उनको ये नहीं होता था कि यार एटलीस्ट मेरे पास ये सब कुछ है, नहीं कि मतलब ये सब भी नहीं मेरे पास क्यों है, मैं गरीब क्यों हूँ, मैं को अमीर होना चाहिए था, मैं इन सब चीज़ों के लिए थोड़ी बनी थी, ऐसा सोच सोच के वो परेशान होती रहती थी। She seated herself for dinner opposite her husband, who uncovered the tureen with a delighted air, saying, Good pot pie. तो फाइनली ऐसा होता है उनके हस्बैंड जो है वो डिनर टेबल पे बैठते हैं, तो और ये भी बैठती है अपने हस्बैंड के सामने, और इनके हस्बैंड क्या करते हैं, ट्यूरीन यानी कि ऐसा बर्तन होता है, ठीक है, उसको खोलते हैं, और जैसे ही खोलते हैं तो खुश हो जाते हैं, बोलते हैं अरे वाह कितना मस्त खाना है, गुड पॉट पाई।
No nothing better than that. And उनके हस्बैंड बोलते हैं कि मतलब इससे बेहतर ना तो मुझे कुछ खाना लगता ही नहीं है। जैसे अगर आप देखें तो जो बिल्कुल साधारण लोग होते हैं, भले ही पैसा भी हो तो भी उनको दाल चावल में बड़ी खुशी मिलती है कि दाल चावल है, सब्जी रोटी, भैया ये बढ़िया है, ठीक है। वैसे ही इनके हस्बैंड जो है ना उनको ऐसा लगता था यार इससे अच्छा खाना तो है ही नहीं। पॉट पाई मतलब एक नॉर्मल डिश है जो आप नॉर्मली घर में बनाते हैं, तो उनको ना ऐसा लगता है कि वो अपनी वाइफ को बोलते हैं यार इससे अच्छा खाना तो मैंने कभी देखा ही नहीं है। She would think of elegant dinners, but उनकी वाइफ बिल्कुल ऑपोजिट है। मटिल्डा जो है वो बिल्कुल विपरीत हैं, वो तो हमेशा सोचती रहती हैं बिल्कुल पैसे वाली चीज़ों के बारे में, तो वो हमेशा सोचती रहती हैं एलिगेंट डिनर्स, खूबसूरत जो बिल्कुल अच्छे अच्छे बर्तनों में बढ़िया बढ़िया खाना होता है, वो सिर्फ वही सोचती रहती हैं। शाइनिंग सिल्वर, कि भैया सिल्वर की जो क्रॉकरी होती है, जो बर्तन होते हैं अच्छे पैसे वाले घरों में, वो होने चाहिए थे मेरे पास। Thought of the exquisite food served in marvellous dishes, जो बहुत ही बढ़िया बढ़िया बर्तनों में जो खाना you know सर्व किया जाता है, बिल्कुल डेकोरेटेड, अच्छे से गार्निश्ड, बहुत ही पैसे वाला खाना, वो सब वो सोचती रहती थी। Had neither frocks nor jewels, nothing, ना ही इनके पास बहुत बढ़िया बढ़िया कपड़े थे, ना ही बढ़िया बढ़िया ज्वेलरी थी। तो ले देके वो यही सोचती रहती थी कि मेरे पास कुछ भी नहीं है और मैं हमेशा सिर्फ अमीर के you know अमीरी जो होती है, जो अमीर चीज़ें होती है उनके लिए बनी हूँ और वो मेरे पास क्यों नहीं है। तो हमेशा बस वो यही सोचती रहती थी और परेशान होती रहती थी। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से देख लीजिए वर्ड शैबी, ट्यूरीन, इन सबका। तो shabby is in poor condition through long use और लैक ऑफ केयर, यानी कोई चीज़ बहुत ही बुरी कंडीशन में हो गई बिकॉज आपने या तो ध्यान नहीं दिया है, बहुत टाइम से यूज कर रहे हो, दैट इज सॉर्ट ऑफ दरिद्र, सॉर्ट ऑफ पुरानी, that is what is shabby. Tureen है covered dish from which soup is served at the table. Dish मतलब बर्तन है यहाँ पर, ठीक है। तो एक बर्तन जिसमें ढक्कन होता है, उसको खोलते हैं और उसमें से सूप वगैरह सर्व करते हैं। ट्यूरीन को एक परत, परात या परत जो भी कहते हैं, दैट इज इस तरीके का थोड़ा बर्तन दिखता है और ये एक ट्यूरीन का डेफिनेशन है। नेक्स्ट आ जाओ पॉट पाई पे। पॉट पाई क्या है? A savoury pie baked in a deep dish, typically with a top crust only. Sort of bake करके इसको बनाया जाता है और ऊपर ऊपर क्रस्ट होता है, अंदर जो है वो सॉफ्ट का खाना होता है। एक दिलकश पाई एक गहरी डिश में पकाया जाता है, आमतौर पर केवल एक शीर्ष क्रस्ट के साथ। क्लियर? ओके, नेक्स्ट वर्ड है आपका elegant. Elegant means graceful and stylish in appearance or manner, something which is very, you know, beautiful or very stylish, पैसे वाला, that is what is elegance, which is आकर्षक खाना। Exquisite यानी extremely beautiful and delicate, which is going to be अत्यंत सुंदर और प्रतिकर। Exquisite ये भी होता है कि जो बहुत ही बढ़िया नहीं डिशेज होती हैं, अलग तरीके का खाना होता है, बिल्कुल टॉप कुछ क्विजीन्स होते हैं, that is also exquisite. Marvellous है कॉजिंग ग्रेट वंडर, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, बिल्कुल बढ़िया से जो बर्तन होते हैं, अद्भुत बर्तन, उसमें खाना दिया जाता है, वो यही सब कुछ सोचती रहती थी। क्लियर? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको हिंदी में पढ़ते हैं। अपने अपार्टमेंट की गरीबी से पीड़ित जर्जर दीवारें, घिसी हुई कुर्सियां देखकर इन सभी चीजों ने उन्हें प्रताड़ित किया और नाराज किया। वो सिर्फ अपने घर में ये सब चीजें देखती थी कि मेरा घर पुराना है, दीवारें खराब हो रही हैं, कुर्सियां खराब हो रही हैं, सोच सोच के परेशान होती रहती थी। वह अपने पति के सामने रात के खाने के लिए बैठ गई, जिसने एक प्रसन्न हवा के साथ ट्यूरेन को खोल दिया और कह रहे थे कि अच्छा पॉट पाए।
इससे बेहतर मैं कुछ नहीं पा सकता। वह सुरुचिपूर्ण रात्रि भोज के बारे में सोचती थी, चमकती हुई चांदी, अद्भुत व्यंजनों में परोसे जाने वाले उत्तम भोजन के बारे में सोचा करती थी। ना ही उनके पास फ्रॉक थी, ना ही गहने, कुछ भी नहीं। तो उनके हस्बैंड बड़े कंटेंट हैं, यानी कि सेटिस्फाइड हैं कि मेरे पास ये तो है खाना और इससे अच्छा खाना तो मैंने देखा ही नहीं है एवरीथिंग। बट उनकी वाइफ सिर्फ चांदी के बर्तन, बढ़िया बढ़िया खाना, बिल्कुल अद्भुत व्यंजन, उत्तम भोजन, यही सब सोचती रहती थी। बढ़िया बढ़िया कपड़े, बढ़िया बढ़िया ज्वेलरी, और इनमें से उनके पास कुछ भी नहीं था। Done, okay. She loved only those thing. और मटिल्डा को सिर्फ इन्हीं चीज़ों से प्रेम था कि जो बढ़िया खाना हो, यानी ले दे के लग्जूरियस लाइफ हो, उत्तम भोजन हो, चांदी के बर्तन हो, बहुत ही बढ़िया महंगे कपड़े हो, महंगी महंगे गहने हो, यही चीज़ें जो हैं सोच सोच के मटिल्डा दुखी होती थी कि उनके पास क्यों नहीं है, क्योंकि उनको सिर्फ इन्हीं चीज़ों से प्रेम था और किसी चीज़ से उनको कोई लगाव नहीं था। Had a rich friend schoolmate at the convent she did not like to visit. Suffered so much when she returned, wept for whole days from despair and disappointment. अब ये जो है ना मटिल्डा, इनकी एक दोस्त है, स्कूल टाइम पे इनकी एक दोस्त थी जो कि बहुत पैसे वाली है, जो बहुत अमीर है। तो मटिल्डा कभी भी उनके घर नहीं जाती थी। क्यों? क्योंकि जब भी वो उनके घर जाती थी ना तो वो सब देखती थी कि अमीर चीज़ें, अमीर घर, ये सब कुछ है। तो जब भी अपने घर वापस आती थी अपने दोस्त के घर से, उन्हें बहुत दुख दुखी फील होता था, उन्हें बहुत परेशानी होती थी कि मैं इतनी पैसे वाली क्यों नहीं हूँ। One evening, husband returned elated, bearing in his hand a large envelope. Instead, delighted as husband had hoped, threw the invitation spitefully upon the table. What should I do? एक दिन की बात है कि मटिल्डा के हस्बैंड जो हैं वो एक इनविटेशन घर लेकर आते हैं, जिस इनविटेशन में एक बहुत बड़ा सा लिफाफा एनवेलोप होता है। उसमें क्या होता है, इन लोग को इनवाइट किया होता है एक पार्टी के लिए, बट जैसे ही वो ये एनवेलोप, ये लिफाफा अपनी वाइफ को देते हैं तो वो ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनकी वाइफ बड़ी खुश हो जाएगी, प्रसन्न हो जाएगी, बट उनकी वाइफ ऐसा बिल्कुल बिहेव नहीं करती, उनसे बिल्कुल उल्टा विपरीत बिहेव करती है। क्या करती है वो, इनविटेशन लेती है और बहुत ही बेरहमी से वो फेंक देती है उस इनविटेशन को और बोलती है कि मैं इसका क्या करूं। तो इनके हस्बैंड सोच रहे थे कि मेरी वाइफ खुश हो जाएगी इनविटेशन देखकर, बट वो बहुत ही बुरी तरीके से उसको फेंक देती है। क्लियर? चलो फटाफट से देख लो इन सारे वर्ड्स का मीनिंग। कॉन्वेंट है school attach to and run by a convent, यानी कॉन्वेंट से जुड़ा या कॉन्वेंट द्वारा चलाए जाने वाले जो स्कूल होते हैं उसे कॉन्वेंट कहते हैं। इलेटेड मतलब मेक समवन एक्सटैटिकली हैप्पी, यानी कि बहुत ही उल्लासित, किसी को बहुत बहुत खुश कर देना। तो हस्बैंड बड़े खुशी से you know उल्लासपूर्ण घर आते हैं इनविटेशन लेकर और एक्सपेक्ट करते हैं कि उनकी वाइफ भी खुश हो जाएगी। डिलाइटेड का मतलब फीलिंग और शोइंग ग्रेट प्लेजर, यानी अति प्रसन्न, बहुत बहुत खुश। तो वो जो है ऐसा सोच रही थी कि उनकी वाइफ खुश होगी, बट खुश ना होकर क्या होती है, वो स्पाइटफुली फेंक देती है इनविटेशन को। इसका मतलब शोइंग और कॉज बाय मैलिस, द्वेष के कारण दिखाना या होना। तो द्वेषपूर्ण वो पूरा इनविटेशन उठा के ऐसे फेंक देती है। क्लियर? ओके, चलिए अब देखते हैं आगे क्या होता है, बट पहले हिंदी में पढ़ते हैं। सो।
वह केवल उन्हीं चीज़ों से प्यार करती थी, अच्छे कपड़े, गहने, पैसे वाली चीज़ों से बस उनको लगाव था। एक अमीर दोस्त थी जो कॉन्वेंट में उनकी सहपाठी थी, उनके यहाँ जाना पसंद बिल्कुल भी नहीं करती थी कौन, मटिल्डा। जब वो लौटी तो बहुत पीड़ित होती थी, यानी जब भी वो लौटती थी ना उनके घर से, अपनी दोस्त के घर कभी चलो चली गई तो वो जब भी अपने घर लौटती थी उनको बहुत दुख होता था, निराशा से वो पूरे दिन रोती रहती थी। एक शाम पति हाथ में एक बड़ा लिफाफा लेकर खुशी से लौटे। प्रसन्न होने के बजाय जैसा कि पति ने आशा की थी उसके बिल्कुल विपरीत जो है क्या करती हैं बिहेव, मटिल्डा बिहेव करती हैं। मेज पर निमंत्रण फेंक दिया और मुझे क्या करना चाहिए ऐसा पूछती हैं अपने पति से कि मैं क्या करूं इस इनविटेशन का। वो इतनी ज़्यादा you know गुस्से में आ जाती है इस इनविटेशन को देखकर। आगे देखते हैं होता क्या। You never go out, this is an occasion, fine one, everybody wishes one, is very select, not many are given to employees, will see the whole official world there. तो उनके हस्बैंड जो है अपनी वाइफ को बोलते हैं कि तुम कभी बाहर ही नहीं जाती हो, है ना, तो तुमको तो खुश होना चाहिए कि तुम्हारे लिए अवसर है, एक ओकेशन है, और वैसे भी हर किसी की इच्छा होती है जाने की ऐसी पार्टी में, और तुमको इन्विटेशन मिल रहा है तो तुम क्यों नहीं चल रही हो। और ये बहुत ही सिलेक्टिव लोगों को मिला इन्विटेशन, सबको नहीं दिया है, सारे एम्प्लॉयज़ को नहीं दिया है, मैं उनमें से हूँ जिनको ये इन्विटेशन दिया गया है। तो और वहाँ पर अगर हम चलेंगे ना तो हम सब बड़े-बड़े लोगों से मिलेंगे, पूरा ऑफिशियल वर्ल्ड वहाँ पर होगा। She looked at him with an irritated eye and declared impatiently. अब ये जो है मटिल्डा वो बहुत ही ऐसे इरिटेटेड नजरों से देखती है अपने हस्बैंड को और बिल्कुल भी धीरज न रखते हुए इम्पेशेंट होते हुए कहती हैं, What do you suppose I have to wear to such a thing as that? He had not thought of that. Why? The dress you wear when we go out to the theatre, it seems very pretty to me. Was silent, stupefied in dismay at the sight of his wife weeping. तो इनकी वाइफ जो है बोलती है कि मैं तुम्हें क्या करना, मतलब तुम्हें क्या लगता है मैं क्या पहन के जाऊं इस पार्टी में, पार्टी से इनविटेशन तो है बट मैं पहन के क्या जाऊंगी, मेरे पास कपड़े हैं क्या यहाँ पे पहनने के लिए। तो उनके हस्बैंड बोल ने सोचा नहीं था कि मतलब ऐसे ड्रेस व्रेस का भी सोचना पड़ता है। तो उनके हस्बैंड बोलते क्यों, वो जो एक ड्रेस नहीं है जो तुम थिएटर चलती हो, जब भी हम मूवी देखने जाते हो तुम वो ड्रेस पहन के चलती हो, मेरे हिसाब से वो ड्रेस बहुत खूबसूरत लगती है तुम पर, तो वो पहन के चलना। तो इनकी वाइफ जो है वो ये मतलब सुनती है बात, कुछ बोलती नहीं है और एकदम से रोने लगती है। तो जैसे ही अपनी वाइफ को देखते हैं तो ये शॉक्ड हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा you know शांत हो जाते हैं कि अपनी वाइफ को देख रहे हैं वो रोते हुए, तो वो परेशान हो जाते हैं कि भाई मटिल्डा क्यों रो रही है। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से वर्ड्स देख लो। Stupefied, make someone unable to think और फील प्रॉपरली, स्तब्ध हो जाना। तो यहाँ पर ये जो है ना बिल्कुल एकदम से शॉक्ड हो गए हैं, वो सोच नहीं पा रहे कुछ बिकॉज वो देख रहे हैं अपनी वाइफ को कि वो रो रही है। डिस्मे क्या है? Concern and distress cause by something unexpected. अगर कोई ऐसी चीज हो जाती है जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था और अगर आप उससे दुखी हो जाते हैं, परेशान हो रहे हैं, <clears throat> निराश हो रहे हैं, that is what is dismay. Weeping यानी कि रोना, शेडिंग टीयर्स। उनकी वाइफ जो है रो रही हैं और रोते हुए अपनी वाइफ को वो देख रहे हैं तो उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। क्लियर? ओके, चलिए इसको हिंदी पढ़ते हैं। <coughs> सॉरी। सो तुम कभी बाहर नहीं जाती हो, तो अपनी वाइफ को बोलते हैं कि तुम कभी बाहर नहीं जाती हो, तो मुझे लगा कि इनविटेशन देख के तुम खुश हो जाओगी। यह एक अवसर है भाई, तुम्हारे लिए एक अवसर है कि तुम भी जाओ बाहर घूमने के लिए। हर कोई ऐसा अवसर चाहता है और सभी को ऐसा अवसर की तलाश होती है कि नो कभी उनको इन्विटेशन आए और वो इस तरीके से पार्टी में घूमने के लिए जाए।
बहुत चुनिंदा इनविटेशन ये है, बहुत कर्मचारियों को यह अवसर नहीं मिला है, यानी कुछ ही कर्मचारियों को इनविटेशन आया और मैं उनमें से एक हूँ। वहां पूरी आधिकारिक दुनिया जो है वो दिखने को मिलेगी। उसने चिड़चिड़ाती निगाहों से उसकी ओर देखा और अधीरता से कहा, किसकी ओर देखा? अपने पति की ओर देखा और कहा, आपको क्या लगता है कि मुझे ऐसी चीज के लिए क्या पहनना है, क्या पहन के जाऊंगी मैं इस पार्टी में? पति ने ये नहीं सोचा था, अभी मिस्टर लॉइजल ने नहीं सोचा था कि भैया मेरी वाइफ की ड्रेस व्रेस का भी सोचना पड़ेगा मेरे को। वो तो ऐसे खुश थे कि इसको इन्विटेशन आएगा तो खुश हो जाएंगी। क्यों? जब हम थिएटर जाते हैं तो तुम जो पोशाक पहनती हो वह बहुत अच्छी लगती है, तो तुम वही पहन लो, मेरे लिए बड़ी सुंदर है वो। तो उनकी वाइफ जो है वो एकदम से ये सुनकर रोने लगती है और वो अपनी पति को रोते हुए, पत्नी को रोते हुए देखकर चुप, स्तब्ध और निराश हो जाते हैं। कौन? Husband of Matilda. क्लियर? अब मटिल्डा क्यों रो रही है? ड्रेस के लिए रो रही है। अब आगे देखते हैं कि ये पार्टी में जाएंगे कि नहीं जाएंगे। I have no dress, cannot go to this affair. Give your card to some colleague whose wife is better fitted out than I. Was grieved but answered, let us see Matilda. अब इनकी वाइफ जो है बोलती है कि मेरे पास कोई ड्रेस व्रेस नहीं है, कोई थिएटर वाली ड्रेस नहीं पहननी मेरे को, मेरे पास कोई ड्रेस नहीं है और मैं नहीं जा सकती इस पर्टिकुलर पार्टी में। और एक काम करो, तुम अपने एक ऐसे जो भी तुम्हारे साथ काम करते हैं सहकर्मचारी, उनमें से एक ऐसे इंसान को इनविटेशन दे दो जिसकी वाइफ जो है वो बेटर फिट है इस पार्टी के लिए, यानी जिसकी वाइफ के पास बेटर कपड़े हैं इस पार्टी में पहन के जाने के लिए। ये सुन के उनके हस्बैंड जो है बहुत दुखी हो जाते हैं और कुछ बोल नहीं पाते, बट ठीक है, फिर वो बोलते हैं कि चलो ठीक है मटिल्डा, देखते हैं, कुछ करते हैं। मतलब उनको ये लग रहा था कि मेरी वाइफ दुखी ना हो, ले जाऊं मैं इसको पार्टी में, तो बोलते चलो ठीक है इसका कुछ उपाय निकालते हैं। How much suitable costume cost something serve for other occasions, very simple. उनके हस्बैंड बोलते चलो ठीक है मुझे ये बताओ कि अगर एक सिंपल सी ड्रेस लेनी है जो तुम पार्टी में भी पहन सको, तो तुम बाकी भी कभी कोई ओकेशन हो उसमें भी पहन सको, सिंपल सी ड्रेस हो, तो बताओ वो कितने की आ जाएगी। She reflected for some seconds, thinking of a sum that she could ask for without bringing with it an immediate, immediate refusal and a frightened exclamation from the economical clerk. तो थोड़ी देर के लिए मटिल्डा ना कुछ सेकंड्स लेती हैं उस पैसे के बारे में सोचने के लिए, क्योंकि वो ये सोच रही थी कि मैं इतने पैसे ना मांग लूं कि एकदम से मेरे पति जो है मना ही कर दें और you know एकदम से you know frighten हो जाए, डर जाए कि क्या है इतने पैसे मांग रही हो। तो वो कुछ सेकंड्स लेती हैं सोच विचार कर कर, विचार विमर्श कर कर, फिर वो अपने हस्बैंड को बताने वाली है कि भाई इतने पैसे दे दो। तो ये होते हैं भैया कि इतने सपोर्टिव हस्बैंड है वो वो बोलते हैं अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, तुम दुखी मत हो, तुम ये बता दो कि तुम्हें कितने पैसे लगेंगे उस ड्रेस को खरीदने में। क्लियर? ओके चलिए फटाफट से इन वर्ड्स का मीनिंग देखो। अफेयर का मतलब है एन इवेंट और sequence of events of a specified kind और that has previously been referred to. कोई भी एक इवेंट, ठीक है, यहाँ पर ही अफेयर है बॉल इवेंट, डांस पार्टी एक इनविटेशन है, तो that is what is an affair, which is मामला, प्रसंग, घटना या स्थिति। So this is going to be a प्रसंग। क्लियर? ओके चलिए नेक्स्ट है colleague. Colleague is a person with whom one works in a profession of business, जिसके साथ आप काम करते हैं, जैसे मेरे जो भी साथ काम करते हैं वो क्या हो जाएंगे, मेरे कुलीग्स हो जाएंगे। सो वह व्यक्ति जिसके साथ कोई पेशा या व्यवसाय में काम करता हो। नेक्स्ट है ग्रीव्ड। ग्रीव्ड मतलब फील इंटेंस सॉरो, बहुत बहुत गहरा दुख होता है ना जब, that is what is grieved. Clear? Okay, चलिए इसी को हिंदी में देखते हैं। सो, मेरे पास कोई पोशाक नहीं है, मटिल्डा बोलती है मेरे पास कोई पोशाक, कोई ड्रेस नहीं है इस इवेंट में पहनने के लिए, इस चक्कर में मैं नहीं जा सकती और ये मेरा रीजन है कि मुझे नहीं जाना पार्टी में। अपना कार्ड किसी ऐसे सहकर्मी को दे दो जिसकी पत्नी मुझसे बेहतर फिट हो इसके लिए। दुखी थी लेकिन जवाब दिया चलो देखते हैं मटिल्डा। दुखी थे, ठीक है, कौन दुखी थे? इनके हस्बैंड दुखी थे, पर फिर भी जवाब देते चलो कोई नहीं मटिल्डा देखते हैं, कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकालते हैं। उपयुक्त पोशाक कितने की आएगी, कुछ अन्य अवसरों के लिए भी जो काम आए और बहुत ही सादी हो। अभी इनके पास जितने पैसे होंगे उस हिसाब से वो सोचेंगे ना, तो वो इनके कान में वो बात डाल रहे हैं कि भैया देखना सिंपल सी ड्रेस हो, you know बाकी ओकेशन में भी काम आए, ऐसा नहीं हो कि एक बार ले ली तुमने फिर काम ही नहीं आ रही है। तो बताओ ये कितने रुपए की ये ड्रेस आएगी। उसने कुछ सेकंड के लिए एक राशि के बारे में सोचा जो वह मांग सकती थी। फिर थोड़ी देर के लिए मटिल्डा सोचती है कि मैं कितने पैसे मांगू, इतने पैसे मुझे मांगने हैं जो कि अपने पति द्वारा तत्काल इनकार ना किए जाएं और आर्थिक क्लर्क से भयभीत विस्मयबोधक किए बिना, यानी कि वो ना बोले ऐसे क्या है कितने पैसे मांग रही हो, रहने दो, मेरे को नहीं लेके देना है ऐसे करके। तो वो नहीं चाहती थी कि वो इनकार करें, उनको ये था कि मैं उतने पैसे तो मांगू कि मुझे ड्रेस भी मिल जाए और मैं पार्टी में भी होकर आ जाऊँ। तो वो सोच रही हैं, अब देखते हैं वो कितने पैसे मांगेंगी। I cannot tell exactly, but 400 francs ought to cover it. He turned a little pale, saved some to buy a gun, able to join some hunting parties the next summer with some friends who went to shoot larks on Sunday. तो वो बोलती है कि मुझे एग्जैक्टली तो नहीं पता कि मुझे कितने चाहिए, बट मुझे लगता है कि 400 फ्रैंक्स, फ्रैंक्स करेंसी है, तो 400 फ्रैंक्स भी दे दोगे तो मेरा काम हो जाएगा। जैसे ही उनके हस्बैंड सुनते हैं कि इनको 400 फ्रैंक्स चाहिए तो उनकी शक्ल का कलर थोड़ा ना वो उड़ जाता है, पीले पड़ जाते हैं वो शक्ल में। पीले पड़ने का मतलब क्या होता है, फीका पड़ जाता है फेस उनका, यानी कि उनका you know उदास हो जाते हैं एक तरीके से। क्यों? क्योंकि उन्होंने इतने ही पैसे जो हैं गन खरीदने के लिए सेव किए थे। उनके हस्बैंड थोड़े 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 पैसे बचा बचा कर इतने पैसे सेव कर चुके थे कि वो अपने लिए क्या लेंगे, एक गन लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि वो अगले समर में, अगली गर्मियों में कुछ हंटिंग के लिए, शिकार करने के लिए जो जाते हैं ग्रुप, उनके साथ पार्टिसिपेट करने वाले थे और अपने दोस्तों के साथ जाने वाले थे लार्क्स को शूट करने। यानी कि उनको मन था you know कि वो हंटिंग पे जाए, जैसे उनके दोस्त जाते हैं हर संडे को, वैसे वो भी लार्क यानी एक पक्षी को शूट करने के लिए गन खरीदने के पैसे सेव कर रहे थे। Answered very well, try to have a pretty dress. Day of the ball approached. But उनके हस्बैंड इतने अच्छे हैं कि खुद की जो उनकी एक इच्छा थी वो उन्होंने क्या किया भैया, उसको मार दिया अपनी इच्छा को, और उन्होंने वो पैसे किसको दिए, अपनी वाइफ को, कि ठीक है एक अच्छी सी ड्रेस ले लेना और फिर तुम खुश रहो, like take a pretty dress, कोशिश करना कि एक अच्छी खूबसूरत सी ड्रेस खरीदो। The day of the ball approached. Finally वो दिन आ जाता है जिस दिन क्या है, शाम को बॉल पार्टी यानी कि डांसिंग पार्टी है।
Madame Loisel seemed sad, disturbed, anxious. Dress was nearly ready. But Madame Loisel को ड्रेस भी मिल गई, तैयार भी है बिल्कुल ड्रेस, बट फिर भी वो क्या दिख रही थी, बहुत उदास दिख रही थी, डिस्टर्ब दिख रही थी, परेशान दिख रही थी। अब क्या हुआ, अब ड्रेस तो मिल गई। Her husband, what is the matter with you? Have acted strangely for 2 or 3 days. I am vexed not to have a jewel, nothing to adorn myself with. तो उनके हस्बैंड अपनी वाइफ को बोलते कि क्या हो गया, तुम 2-3 दिन से बहुत अजीब बिहेव कर रही हो, अब तो तुम्हारे पास ड्रेस भी आ गई, अब क्या हुआ? तो एकदम से बोलती है कि मैं बहुत परेशान हूँ क्योंकि मेरे पास ड्रेस तो है बट मेरे पास एक खूबसूरत सी ज्वेलरी नहीं है, नेकलेस नहीं है जो मैं पहन के you know और सुंदर लगूं। तो मटिल्डा की ख्वाहिश है ना नेवर एंडिंग है, ठीक है। एक बार ड्रेस मिल गई तो ये नहीं कि वो पहन के चुपचाप चली जाए, नहीं, मेरे को अब ज्वेलरी भी चाहिए अपने आप को तैयार करने के लिए, अपने आप को और सुंदर दिखाने के लिए। क्लियर? तो ये गन है, दिस इज दी फ्रैंक जो करेंसी है, and this is how the lark bird looks like. Clear? Okay, चलिए वर्ड्स देख लेते हैं, बहुत सारे हैं। पेल का मतलब होता है लाइट इन कलर और शेड कंटेनिंग लिटिल कलर पिगमेंट, यानी बहुत ही फीका। तो इनका चेहरा बहुत फीका पड़ जाता है। फीका कब पड़ता है चेहरा? जब आप उदास होते हो या आप शॉक्ड हो गए हो, है ना, तो that is what is happened. Then larks क्या है? एक बर्ड है, एक पक्षी है जिसका नाम क्या है? लार्क बर्ड। नेक्स्ट है एंशियस, यानी फीलिंग और शोइंग वरी, नर्वसनेस और unease about something with an uncertain outcome, यानी किसी चीज के लिए परेशान होना, चिंतित होना, उसको एंशियस होना कहते हैं। अगला वर्ड है आपके लिए वेक्स्ड, जिसका मतलब है अनॉयड, फ्रस्ट्रेटेड और वरिड। अगर कोई पर्सन बहुत चिड़चिड़ा हो गया है, बहुत परेशान है, उसे वेक्स्ड कहते हैं, यानी कि वो जो बहुत ही लाइक विवादग्रस्त हो, जो बहुत ही ज़्यादा चिंतित हो, वो उसे भी वेक्स्ड कहते हैं। और अडॉर्न क्या है? मेक मोर ब्यूटीफुल और अट्रैक्टिव, यानी अपने आप को संवारना। तो यहाँ पर वेक्स्ड का मतलब क्या हो जाएगा कि मटिल्डा जो है बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी हो गई थी, इरिटेट हो गई थी, क्योंकि उनके पास ज्वेलरी नहीं थी अपने आप को संवारने के लिए, अपने आप को और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए। क्लियर? ओके, चलिए इसका हिंदी देखते हैं। सो, मैं ठीक से नहीं बता सकती कि मतलब मुझे कितने पैसे चाहिए, 400 फ्रैंक में ड्रेस आ जाएगी। तो बोलती कि 400 फ्रैंक करीबन ड्रेस जो है वो आ जाएगी। थोड़ा निराश हो गए। कौन निराश हो गए? इनके पति। एक बंदूक खरीदने के लिए एक राशि जमा की थी जो अगली गर्मियों में कुछ शिकार करने के समूह में शामिल होने के बाद कुछ दोस्तों के साथ वो रविवार को लाख शूट करने जाने वाले थे। बहुत अच्छा, एक सुंदर पोशाक खरीदने की कोशिश करो, नृत्य सभा का दिन निकट आ गया। तो इनको लग, मतलब बहुत दुखी थे वो ऑब्वियसली, क्योंकि पैसे उन्होंने अपने लिए जमा किए थे। बट जब उनकी वाइफ बोलती कि मुझे 400 फ्रैंक चाहिए, तो बोलते चलो ठीक है कोई बात नहीं, और तुम ये पैसे ले लो, बट कोशिश करना कि एक अच्छी खूबसूरत सी ड्रेस लो। फाइनली वो दिन आता है जिस दिन नृत्य सभा है, जिस दिन बॉल इवेंट है। मैडम लॉइजल उदास, परेशान और चिंतित लग रही थी, बल्कि उनकी पोशाक जो है वो लगभग तैयार थी। हमें पता है उनके पास ड्रेस नहीं थी तो वो दुखी थी, अभी ड्रेस के पैसे दे दिए, ड्रेस ले ली, तैयार भी है, फिर भी परेशान है, अनॉयड है, इरिटेटेड है। ऐसा क्यों? उनके पति ने उनसे पूछा क्या बात है मटिल्डा, 2-3 दिनों से तुम अजीब व्यवहार कर रही हो। तो वो कहती हैं मेरे पास एक भी गहना नहीं है, मेरे पास खुद को सजाने के लिए कुछ भी नहीं है, तो मुझे ज्वेलरी चाहिए, मुझे गहना चाहिए, कुछ तो चाहिए जो पहन के मैं इस ड्रेस के ऊपर you know अपने आप को और ज्यादा खूबसूरत बना सकूं। क्लियर? ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या होता है।
Shall have such a poverty stricken look, would prefer not to go to this party. तो वो एकदम से बोलती है कि मैं ना इस पार्टी में अब जाना ही नहीं चाहती, क्योंकि मेरे पास खूबसूरत ड्रेस तो है बट मेरे पास कोई ज्वेलरी नहीं है। अब ज्वेलरी नहीं होगी तो मैं जो हूँ बड़ी गरीब लगूंगी, तो मेरे को नहीं जाना इस पार्टी में। Can wear some natural flowers in the season, they look very chic. तो वो बोलते हैं एक काम करो तुम, uh, you know natural flowers यानी फूल वूल पहन लो, वो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं आजकल, बहुत फैशन में है। She was not convinced. Nothing more humiliating than to have a shabby air in the midst of rich women. तो वो बिल्कुल भी कन्विंस नहीं हुई, बोलती कि ये बिल्कुल भी सही नहीं है, मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस होगी कि इतनी इतनी, uh, you know अमीर लेडीज आएंगी वहाँ पर और मैं वहाँ पर ऐसी अजीब सी गरीब बन के जाऊंगी, तो मुझे नहीं जाना पार्टी में। और इस तरीके से वो मना ही कर देती हैं अपने हस्बैंड को। Go and find your friend Madame Forestier and ask her to lend your jewels. It is true, she said. तो बहुत अच्छी एडवाइस देते हैं अपनी वाइफ को कि एक काम करो, अपनी दोस्त के पास जाओ, उनसे कोई ज्वेलरी उधार ले लो, और वो हाँ बोल देती हैं। Next day took herself to her friend's house and related her story of distress. Finally अगले दिन वो अपनी दोस्त के घर जाती हैं और बोलती हैं कि भाई मुझे ज्वेलरी चाहिए, यानी बॉल पार्टी उस दिन नहीं है, अगले दिन है शायद, और जाती हैं और बोलती है कि मुझे ज्वेलरी चाहिए, मुझे ऐसे ऐसे पार्टी में जाना, और अपना दुख दर्द वहां पर जाकर बताती है। क्लियर? ओके। अब इन वर्ड्स का मीनिंग देख लेते हैं। सबसे पहले स्ट्रिकन का वर्ड देखो, पॉवर्टी स्ट्रिकन, यानी स्ट्रिकन का मतलब है seriously affected by an undesirable condition और अनप्लेजेंट फीलिंग, यानी किसी चीज़ से you know बिल्कुल बहुत ज़्यादा, um, आप you know क्या बोले त्रस्त हैं, समथिंग विच इज अनप्लेजेंट। तो पॉवर्टी स्ट्रिकन का मतलब गरीबी से त्रस्त। नेक्स्ट हो जाएगा chic, which is elegantly and stylishly fashionable, कि भैया नेचुरल फ्लावर्स जो है उनके हस्बैंड बोलते हैं कि जो प्राकृतिक, अ, फूल हैं तुम उनको इस्तेमाल करो, क्योंकि वो जो है आजकल बहुत ज़्यादा फैशन में है। सो कुछ भी जो लोकप्रिय है, आकर्षक है और सु, अ, सुरुचिस्पन यानी कि फैशनेबल है। क्लियर? ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट वर्ड है आपका मिड्स। मिड्स मतलब मिडल से आता है, सो इन बिटवीन किसी वस्तु का मध्य, लोगों या वस्तुओं के बीच। तो भैया मिड्स यहाँ पे मिड्स ऑफ रिच वुमेन यानी अमीर औरतों के बीच। क्लियर? ओके। ऐसी गरीबी से त्रस्त दिखूंगी, इस पार्टी में मैं नहीं जाना पसंद करूंगी। तो मटिल्डा बोलती कि मैं, मैं ऐसे दिखूंगी जैसे मैं बहुत गरीब हूँ और मैं गरीबी से परेशान हूँ और इसीलिए मैं इस पार्टी का हिस्सा नहीं बनना चाहती। कुछ प्राकृतिक फूल पहन सकती हो, तो उनके पति हमेशा की तरह उनको एक सुझाव देते हैं। उनके हस्बैंड हमेशा कोशिश करते हैं कि वो उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करें, उन्हें you know सही एडवाइस दें, सजेशन दें, सपोर्ट करें, और इस बार भी उन्होंने कोशिश की कि वो एक सही उनको राय दे सके। तो वो बोलते हैं कुछ प्राकृतिक फूल पहन सकती हो, इस मौसम में वे बहुत अच्छे दिखते हैं। आश्वस्त नहीं हुई। कौन नहीं हुई कन्विंस? मटिल्डा। अमीर महिलाओं के बीच मैं ऐसी गरीब जैसे जाने से अच्छा, अब you know इससे ज़्यादा अपमानजनक कुछ नहीं है, सो मैं जो हूँ जाना ही पसंद नहीं करूँगी। तो मटिल्डा को लगता है कि मुझे अपमानजनक महसूस नहीं हो करना है because क्योंकि मैं गरीब हूँ या मेरे पास, अ, ज्वेलरी नहीं है, तो मुझे नहीं जाना।
जाओ और अपने दोस्त मैडम फॉरेस्टियर को ढूंढो और उनसे गहने उधार ले लो। मटिल्डा को यह सही लगा। अभी मटिल्डा की दोस्त है, अमीर है मैडम फॉरेस्टियर, ठीक है, रिच फ्रेंड, तो उनके हस्बैंड को भी पता है। तो उनके हस्बैंड बोलते हैं एक काम करो, तुम अपनी फ्रेंड से बोरो कर लो, बिकॉज यही होता है फ्रेंड्स में अगर आपको कुछ चीज़ चाहिए होती है तो आप उनसे बोरो कर लेते हो, राइट। तो उन्होंने ये सजेशन दिया बिकॉज खरीदने के लिए तो पैसे उनके पास नहीं थे, तो उन्होंने अपनी वाइफ को बोला कि जाओ और मैडम फॉरेस्टर को ढूंढो, अपनी दोस्त से जाकर जो भी ज्वेलरी है तुम्हें चाहिए वो उधार ले लो, बोरो कर लो। और ये सुन के मटिल्डा खुश हो जाती है कि हाँ ठीक है, ये मुझे चलेगा। अगले दिन अपने दोस्त के घर गई और अपनी व्यथा सुनाई और अपने पास दोस्त के पास जाती है मैडम फॉरेस्टर के पास अगले दिन, और जाकर उनको बताती है कि मैं मेरी you know ऐसे मैं गरीब हूँ या फिर बॉल इवेंट है, मुझे ज़रूरत है ज्वेलरी की, और इस तरीके से वो बोलती है। Clear? Okay. Madam Forestier went to her closet, took out a large jewel case, brought it, opened it and said, choose my dear. अब यहाँ से पता चलता है आपको कि मैडम फॉरेस्टियर एक कितनी अच्छी लेडी है और कितनी अच्छी दोस्त हैं। जैसी मटिल्डा बोलती हैं कि मुझे ज्वेलरी चाहिए, you know उधार पे चाहिए या बोरो करना है, तो वो सपोर्ट करती है उनको मैडम फॉरेस्टियर, उनको बोलती है कि वो सीधे सीधे पहली बात तो अपनी अलमारी की तरफ जाती है, ठीक है, वहां जाकर वो एक बहुत ही बढ़िया ज्वेलरी का एक बड़ा सा डब्बा लेके आती है जिसमें बहुत सारी ज्वेलरी पीसेस हैं, और फिर वो लेकर आती है, उसको खोलती है और मटिल्डा को बोलती है कि तुम्हें जो चाहिए तुम इसमें से चूज कर लो my dear. Saw at first some bracelet, collar of pearls, Venetian cross of gold and jewels of admirable workmanship. अब मटिल्डा इसमें सब कुछ देखती हैं। सबसे पहले उन्होंने एक ब्रेसलेट देखा जो हाथ में पहनते हैं, ठीक है, फिर उन्होंने देखा कॉलर ऑफ पर्ल्स, तो भैया एक पूरा पट्टा था पर्ल्स का, मोतियों का, उन्होंने वो देखा। फिर वेनेटियन क्रॉस देखा उन्होंने जो कि गोल्ड या जूल्स का बना हुआ था, और ऐसा था कि भैया कारीगरी जो करी हुई थी ना, बहुत ही ज्यादा बारीक कारीगरी की गई थी, इतने बढ़िया बढ़िया ज्वेलरी पीसेस थे। तो ऐसा दिखता है आपका ये जो क्रॉस की बात हुई है ना, वेनेटियन क्रॉस, इस तरीके का उनको एक नेकलेस दिखता है। Tried the jewels before the glass, hesitated, but could neither decide to take them nor leave them. अब जो मटिल्डा है वो सारी ज्वेलरी लेती है, अपने आप को पहन के देखती है, आईने के सामने देखती है कि मेरे पे अच्छा लग रहा है कि नहीं, थोड़ा हिचकिचाती हैं और उनको ना समझ नहीं आ रहा था कि मैं इनको लूँ कि नहीं लूँ, मतलब ऐसा नहीं आ गया था उनको फीलिंग कि मेरे को ले लेना है, ठीक है। तो वो चीज़ अभी भी उनके दिमाग में कंफ्यूजन चल रहा था। हैव यू नथिंग मोर, फिर अपनी फ्रेंड से बोलती है कि तुम्हारे पास इसके अलावा और कुछ नहीं है जो मैं पहन सकती हूँ। तो उनकी जो फ्रेंड है इतनी अच्छी है, बोलती है लुक फॉर योरसेल्फ, तुम खुद ही जाके देख लो अलमारी में जो भी रखा है, do not know what will please you, कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि तुम्हें क्या चीज़ पसंद आएगी, तो बेटर होगा कि तुम खुद ही देख लो ज्वेलरी। तो इतनी अच्छी दोस्त है वो, उन्होंने ये नहीं बोला कि यार जितना सबको ला के दिया इसमें से देख लो, नहीं, वो खुद ही बोलती कि जाके देख लो, तुम्हें जो पसंद आए तुम रख सकते हो। तो यहाँ पे वर्ड एडमायरेबल का मतलब है अराउजिंग और डिजर्विंग रिस्पेक्ट एंड अप्रूवल, प्रशंसनीय श्रेष्ठ, यानी इतना बढ़िया तरीके से कारीगरी की हुई थी कुछ ज्वेलरी पीसेस में कि उनको इतना अच्छा लग रहा था उसको देखकर कि वाह कितना अच्छा काम किया है। Clear? Okay.
मैडम फॉरेस्टिया अपनी अलमारी की तरफ गई, एक बड़ा गहने का डब्बा निकाला, उसे खोला और कहा, इसमें से चुन लो मेरी प्रिय, यानी मटिल्डा को कहती है, तुम्हें जो भी ज्वेलरी पसंद तुम इसमें से ले लो। पहले एक ब्रेसलेट देखा तो सबसे पहले मटिल्डा एक ब्रेसलेट देखती हैं, फिर मोतियों का गले का पट्टा देखती हैं जो बिल्कुल ऐसे बिल्कुल चोकर टाइप के नहीं होते, वैसे उन्होंने पर्ल का कुछ देखा। देन सोने का विनीशियन क्रॉस और सराहनीय कारीगरी के गहने देखे। शीशे के सामने गहनों को आजमाया यानी पहनकर देखा। वे थोड़ी झिझक रही थी और लेकिन न तो उन्हें लेने का फैसला कर पा रही थी ना ही छोड़ने का। उनको समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसको रखूं कि you know नहीं रखूं, तो वो समझ नहीं पा रही थी कि क्या करना चाहिए। क्या तुम्हारे पास और कुछ नहीं है? और फिर यहाँ पे वो सोचती हैं, फिर वो पूछती है अपनी दोस्त से कि क्या और कोई ज्वेलरी नहीं है तुम्हारे पास, लाइक इसके अलावा और कोई गहने नहीं है? तो वो कहती हैं तुम अपने लिए खुद देख लो, पता नहीं तुमको क्या खुश करेगा, क्योंकि मुझे नहीं पता कि तुम्हें क्या अच्छा लगेगा, तो एक काम करो खुद ही से जाके ज्वेलरी देख लो। Clear? Okay. Suddenly discovered black satin box, a superb necklace of diamonds. Hands trembled as she took it out, placed it about her throat against her dress and was ecstatic, took it. अब जैसे ही ये जाती हैं ज्वेलरी देखने जो भी बची हुई है, तो उसमें इनको एक सैटिन का बॉक्स दिखता है, एक ब्लैक कलर का सैटिन बॉक्स। अगर आपने कभी ज्वेलरी वगैरह परचेज किया आपको पता होगा कि ना बॉक्सेस आते हैं, इसमें एक वेलवेटी टाइप का कपड़ा होता है, उसमें लगा के रखा होता है ज्वेलरी पीस, राइट। तो वो था सैटिन का डब्बा। तो वैसा कुछ डब्बा इनको दिखता है ब्लैक कलर का, वो उठाती हैं और उसमें क्या देखती है वो कि एक बहुत ही खूबसूरत सा डायमंड का नेकलेस उसमें था। और जैसे ही वो ये नेकलेस निकालती है उनके हाथ कांप रहे थे क्योंकि डायमंड का नेकलेस है तो महंगा होगा, तो उनको ना थोड़ा ऐसा लग रहा था कि मैं थोड़ा आराम से उसको उठाऊं। फिर वो उसको पहनती है, उन्होंने जो भी ड्रेस पहनी हुई है उसके ऊपर पहन के देखती हैं एंड फिर उन्हें बहुत अच्छा लगता है, वो उनको ऐसा लग रहा था कि बहुत ही खूबसूरत पीस है और वो वो ज्वेलरी ले लेती है। तो फाइनली उनको एक डायमंड का नेकलेस पसंद आता है। Fell upon the neck of her friend, embraced her with passion, went away with her treasure. Finally वो इतनी खुश हो जाती है कि वो अपनी फ्रेंड को गले लगा लेती हैं और ये ज्वेलरी लेकर चली जाती हैं खुशी खुशी, यानी उनको मिल रही मिल गई वो ज्वेलरी जो वो पहनना चाहती थी। Day of the ball, finally वो दिन आ गया जिस दिन क्या है, नृत्य सभा है, बॉल इवेंट है। मैडम लॉइजल ग्रेट सक्सेस, जो मटिल्डा है सक्सेसफुल थी, जैसे उनको चाहिए था कि वो सबसे सुंदर लगे, सबसे अमीर लगे, वैसी ही वो लग रही थी। Was the prettiest of all, जितनी भी वहां पे लेडीज आई थी उसमें सबसे खूबसूरत मटिल्डा लग रही थी। Elegant, gracious, smiling and full of joy, बहुत ही डिसेंट लग रही थी, बहुत ही खुश लग रही थी स्माइल करते हुए, और बहुत ही ज़्यादा ऐसा लग रहा था कि वो पूरा टाइम बहुत इंजॉय कर रही हैं जो इवेंट था, यानी she was so happy. All the men noticed her, asked her name and wanted to be presented. अभी ब्यूटीफुल वुमेन है तो ऑब्वियसली मेन विल नोटिस. तो यहाँ पर जितने भी लोग थे, जितने भी मेन थे, वो सब नोटिस करते हैं मटिल्डा को, जाके उनसे बात करते हैं, मटिल्डा का नाम पूछते हैं, अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं, यानी उनको लग रहा था कि वाह ये कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से इन वर्ड्स का मीनिंग देखो।
सैटन का मतलब होता है एक स्मूथ, एक smooth glossy fabric usually of silk produced by a weave in which the threads of the warp, जो भी वॉर्प है, are caught and looped by the weft only at certain intervals. यानी कि ले देके एक बहुत ही सॉफ्ट सा वेलवेटी सा कपड़ा होता है जिसे सैटन कहते हैं। सैटन एक प्रकार का चिकना और चमकदार कपड़ा होता है। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड है एक्सटैटिक, विच इज फीलिंग और एक्सप्रेसिंग ओवरवेलमिंग हैप्पीनेस और जॉयफुल एक्साइटमेंट। बहुत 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 ज्यादा एक्साइटेड या बहुत बहुत ज्यादा खुश होना, दैट इज व्हाट इज अति प्रसन्न होना, विच इज एक्सटैटिक। तो जैसे ही वो ड्रेस पहन के देखती है वो ज्वेलरी, खुश हो जाती है। कौन? मटिल्डा, अति प्रसन्न हो जाती है। नेक्स्ट वर्ड है एम्ब्रेस्ड, यानी कि hold someone closely in one's arm specially as a sign of affection, गले लगा लेना। सो प्रेम, प्रसन्नता आदि से किसी को गले लगाना इज व्हाट इज एम्ब्रेस करना। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड है आपका elegant. Elegant means graceful and stylish in appearance और मैनर, यानी आकर्षक और रमणीक, यानी something which is very decent. Clear? All right, चलिए हिंदी में पढ़ते हैं। अचानक मिला एक काला सैटिन का बॉक्स, हीरे का एक शानदार हार दिखा किसको? मटिल्डा को। उसे निकालते ही उसके हाथ कांपने लगे, क्योंकि वो था डायमंड का नेकलेस, तो हीरो का नेकलेस थोड़ा एक्सपेंसिव होगा, तो डर लग रहा था। उसे अपने गले में अपनी पोशाक के साथ रखकर देखा और खुश हो गई और उस नेकलेस को ले लिया। अपनी सहेली को गले लगा लिया और अपना खजाना लेकर चली गई। अपनी सहेली को गले लगा लेती है और उसको फिर लेके चली जाती है जो भी ट्रेजर है। नृत्य सभा का दिन आया। मैडम लॉइजल एक बड़ी सफलता थी, सबसे सुंदर लग रही थी, आकर्षक, शालीन, मुस्कुराती हुई और आनंद से भरी हुई। सबसे ज्यादा खूबसूरत, सबसे ज्यादा सक्सेसफुल, सबसे ज्यादा बढ़िया पार्टी में कोई लग रहा था तो वो थी मटिल्डा। सभी पुरुषों ने मटिल्डा को देखा, उसका नाम पूछा और उससे बात करना चाहते थे। सभी पुरुष खुश हो गए, इतनी खूबसूरत महिला थी वो, तो उनको देखकर सब जाते हैं पुरुष, उनसे बात करते हैं, उनका नाम पूछते हैं, वो इतनी ज्यादा प्रिटी लग रही थी। Clear? Okay. Danced with enthusiasm, intoxicated with pleasure, thinking of nothing but all this admiration. Victory so complete and sweet to her heart. वैसे वो बिल्कुल खुश नहीं रहती है मटिल्डा, बट अभी वो जो दिखावा चल रहा था उनका कि मैं सुंदर लग रही हूँ, कपड़े भी मेरे यू नो बहुत अच्छी ड्रेस है, ज्वेलरी किसी और की पहनी हुई है, बट दिखावा जो वो कर रही थी ना कि मैं सुंदर लग रही हूँ, सुंदर लग रही हूँ, वो चीज़ बस उसको खुशी दे रही थी। कभी इतनी खुश नहीं हुई जितना उस दिन वो खुश थी। क्लियर? तो पूरा टाइम मस्ती से खुशी खुशी डांस किया उन्होंने पार्टी में, और बहुत ही ज़्यादा खुशी का जैसे उनको नशा हो गया हो ऐसे था, मतलब शी वाज सो हैप्पी। उसके अलावा वो सिर्फ सिर्फ एक ही चीज़ के बारे में सोच रही थी, वो थी जो उनकी तारीफ हो रही थी पार्टी में, जो उनकी लोग प्रशंसा कर रहे थे। Victory so complete and sweet to her heart. ऐसा लग रहा था कि वो फाइनली जीत गई, ठीक है, इतनी अच्छी पार्टी थी उनकी, इतनी अच्छी वो लग रही थी, तो उनके लिए ये जीत थी और बहुत बहुत उन्हें खुशी हो रही थी। Went home towards four o'clock in the morning. Party इतनी देर तक चलती रही कि सुबह के चार बज गए और फाइनली अभी अपने घर जा रहे हैं।
Her husband half asleep in one of the little salons since midnight with three other gentlemen whose wives were enjoying themselves very much. और ये तो बस बढ़िया एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है, बट जो इनके हस्बैंड हैं मिस्टर लॉइजल, वो तो ऑलमोस्ट आधी नींद में थे। कहाँ पर जो पूरा एरिया होता है ना, उसका जो रिसेप्शन एरिया होता है, जैसे कहीं पे इवेंट हो रहा है तो उसका जो रिसेप्शन एरिया होगा उसे कहते हैं सैलॉन। तो वहां पर जो है वो सिंस मिडनाइट बारह बजे करीब से वो सो ही रहे थे, आधी नींद में ही थे almost, with three other gentleman, और उनके साथ और भी तीन कोई पुरुष थे जिनकी वाइफ्स भी बढ़िया मटिल्डा के साथ एंजॉय कर रही हैं पार्टी में। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से देख लीजिए एंथुसियाज्म का meaning. Intense and eager enjoyment, interest और अप्रूवल, यानी बहुत खुश होना, तो उमंग, उत्साह, किसी स्थिति के साथ जुड़ जाने की तीव्र इच्छा is what is enthusiasm. Next word है एडमिरेशन, यानी कि प्रशंसा। So respect and warm approval, किसी वस्तु या व्यक्ति के प्रति विशेष अनुराग और समादर की भावना, like wow you are looking so good, that is what is admire करना। क्लियर? ऑल राइट। उत्साह के साथ नृत्य किया, आनंद के नशे में यह सब प्रशंसा के अलावा कुछ भी नहीं सोच रही थी। उसके दिल के लिए एक पूर्ण और ये प्यारी जीत थी। किसके लिए? मटिल्डा के लिए। सुबह के चार बजे ये लोग वापस आए। मटिल्डा के पति आधी रात से एक छोटे से सैलॉन, जिसे कहते हैं बड़े कमरे में एक स्वागत कक्ष जो बना होता है उसे सैलॉन कहते हैं, तो वहां पर वे आधी नींद में थे, तीन अन्य सज्जनों के साथ जिनकी पत्नियां भी नृत्य सभा का बहुत आनंद ले रही थी। Clear? All right. He threw around her shoulders the modest wraps carried with them, whose poverty clashed with the elegance of the ball costume. अब बहुत ठंड है, ठीक है, तो ये शॉल एक रैप करके ऐसे पहनते हैं, वो लेकर गए थे, ठीक है। तो ये लोग अपने साथ जो रैप्स लेके गए थे ये बहुत ही लोअर क्वालिटी के, लाइक मिडिल क्लास टाइप की क्वालिटी के थे, और जो ड्रेस पहनी थी वो बड़ी अच्छी नई नई ड्रेस थी, है ना। तो इनके हस्बैंड अपनी वाइफ का ध्यान रखते हुए उनको वो रैप पहना देते हैं, बट ये क्या करती हैं, वो रैप जो है क्योंकि इनकी ड्रेस के you know एक एलिगेंस के साथ मैच नहीं कर रहा था, बहुत ऑपोजिट जा रहा था क्योंकि वो इतना ज़्यादा क्वालिटी का नहीं था, तो वो फटाफट से क्या कर रही थी, कोशिश कर रही थी कि she wish to hurry away in order not to be notice by the other women who were wrapping themselves in rich furs. तो वो कोशिश कर रही थी कि वो फटाफट से उस इवेंट से बाहर चली जाएं ताकि और कोई ना उनको देख नहीं पाए, लाइक जो भी वहां पर रिच वुमेन है वो उन्हें देख नहीं पाए जो कि इतने प्यारे प्यारे रैप्स पहनकर वहां से जा रही थी। Loisel said, wait, I am going to call a cab, would not listen and descended the steps rapidly. अब ये जो लॉइजल है, मिस्टर लॉइजल, वो अपनी वाइफ को बोल रहे हैं कि अरे रुको मैं कैब बुलाता हूँ, उसमें जाएंगे, ऐसे क्यों भाग रही हो। बट वो सुन ही नहीं रही थी और फटाफट सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी स्पीड में कि बस उन्हें कोई देख ना ले लेडी कि ये तो इतनी अच्छी लग रही थी और रैप देखो कैसा पहना। Were in the street found no carriage, began to seek for one, hailing the coachman whom they saw at a distance. अब ये फाइनली गली में पहुंच गए हैं और वहां पर कोई गाड़ी नहीं मिल रही है उनको जो उनको you know घर तक छोड़ सके, और कोशिश कर रहे थे ढूंढने की। जैसे ही कोई गाड़ी वाला दिख रहा था उनको, कोचमैन दिख रहा था, तो वो जोर से आवाज लगा रहे थे, हेल मतलब करना, आवाज से बुलाना कि अरे भैया रुको ऐसे करके। तो वो आवाज लगा रहे थे जब भी उनको कोई दूरी पे कोई दिख रहा था गाड़ी, बट उनको नहीं मिल रही थी। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से डिसेंडेंट का मीनिंग देखो।
डिसेंडिंग ऑर्डर पढ़ते हो ना, बड़े से छोटा, तो नीचे उतरना, राइट। सो मूव और फॉल डाउनवर्ड्स यानी नीचे आना या उतरना, तो सीढ़ियों से बहुत फटाफट स्पीड में ही नीचे उतर रही थी। हेलिंग यानी कॉलिंग, किसी व्यक्ति या वस्तु को पुकार कर या हाथ के इशारे से बुलाना, लाइक बुला के या आप जो है ऐसे बुलाते हैं ना भैया, या फिर आवाज करके बुलाना, that is what is hailing. Coachman क्या है? Coachman is a driver of a horse drawn carriage, गाड़ीवान, जो घोड़ा, अ, गाड़ी होती है उसके जो चालक होते हैं, जो ड्राइवर होते हैं, उसको क्या कहते हैं? कोचमैन। Done, okay. मटिल्डा के पति ने उसके कंधों के चारों ओर मामूली अंगोछा डाल दिया जो वह हाथ ले वहां पर साथ लेकर गए थे, जिसकी गरीबी नृत्य सभा की पोशाक के लालित्य से विपरीत जा रही थी। जितनी खूबसूरत ड्रेस थी उसे बिल्कुल ऑपोजिट जा रही थी। अन्य महिलाएं महिलाओं द्वारा न देखे जाने के लिए देने जल्दी से जाना चाहती थी। तो ये जो है वहां से देखे जाने की वजह से you know ये चाहती थी कि वहां से वो निकल जाए। जो खुद को समृद्ध पर से लपेट रही थी, यानी जो रिच विमेन थी वो तो बढ़िया पैसे वाला फर पहनी हुई थी, बट इन्होंने जो फर पहना हुआ था वो तो बहुत ही बुरी क्वालिटी का था, तो इनको लग रहा था वो लोग मुझे देखना ले। लॉयजल कहते हैं रुको मैं एक कैब बुलाने जा रहा हूँ, बट वो नहीं सुन रही थी। कौन? मटिल्डा, और तेजी से कदम बढ़ा रही थी। गली में वे पहुंच चुके थे, कोई गाड़ी नहीं मिल रही थी। एक की तलाश करने लगे और गाड़ीवान को बुला रहे थे जिन्हें उन्होंने बहुत दूर दूरी पर देखा था, बट ऑब्वियसली शायद वो रुका नहीं। Walked along toward the river, hopeless and shivering, found one of those old carriages that one sees in Paris after nightfall. Finally ये लोग जो है थोड़ा थोड़ा वॉक करके आगे जा रहे हैं कि कहीं तो गाड़ी मिल जाएगी, और बहुत ज़्यादा होपलेस थे, उम्मीद ही नहीं थी इनको कि कोई गाड़ी मिलेगी, और साथ ही साथ ये लोग कांप भी रहे थे क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड थी। फाइनली इनको एक ऐसी गाड़ी मिलती है जो बहुत ही पुरानी टाइप की गाड़ी होती है, और पेरिस में आपको ये गाड़ी तभी मिलेगी जब नाइट फॉल हो जाएगा, लाइक सांझ हो जाती है जब, उसके बाद ही आपको मिलेगी ऐसी गाड़ी, और वो इनको मिल जाती है। Took them as far as their door and they went warily up to their apartment, was all over for her. Finally वो जो गाड़ी है वो इनको इनके घर के दरवाजे तक छोड़ती है, और ये जैसे तैसे थके हुए हैं, चार बज गए थे सुबह के, अपने घर तक ऊपर पहुंचते हैं। और अब मटिल्डा के लिए जो पूरी पार्टी, तारीफ, खूबसूरती, ये सब क्या हो गई थी, खत्म हो गई थी, राइट, खत्म हो गया वो दिन, तो वो जो है सब कुछ इसके लिए ओवर हो चुका था। He remembered at the office by 10 o'clock, removed the wraps from her shoulders before the glass. Final view of herself in her glory, suddenly uttered a cry. Necklace was not around her neck. Finally क्या होता है कि मिस्टर लॉइजल को याद आता है कि सुबह 10 बजे तक उनको ऑफिस पहुंचना है, और इसीलिए फटाफट से वो जो है सोने की तैयारी करते हैं। बट मटिल्डा अपने आप को आईने के सामने वैसे ही खूबसूरत उस ड्रेस में, उस नेकलेस के साथ देखना चाहती थी, तो उन्होंने अपना जो रैप पहना था वो हटा दिया और अपने आईने के सामने खड़ी हो गई ताकि अपने आप को निहार सकें। जैसे ही देखती हैं अपने आप को बहुत तेज चिल्लाती हैं क्योंकि नेकलेस नहीं था, वो घूम चुका था। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से देखते हैं शिवरिंग का meaning. Shivering is shaking slightly and uncontrollably as a result of being cold, frightened और एक्साइटेड। शिवरिंग यानी कांपना। Nightfall, the onset of night, the dusk यानी सांझ हो जाना। क्लियर? ओके। वेरीली यानी कि विथ एक्सट्रीम टायर्डनेस, यानी बहुत थका हुआ, तो बहुत थक चुके थे ये लोग पार्टी से, जैसे तैसे ऊपर पहुँचते हैं और क्या देखते हैं कि necklace जो है वो खो चुका है। नदी की ओर चलने लगे, आशाहीन और कांपते हुए। उन पुरानी गाड़ियों में से एक मिली जो कोई रात के बाद पेरिस में देख सकता है। उन्हें अपने दरवाजे तक ले गया और वे अपने अपार्टमेंट तक थकान में पहुँच गए। मटिल्डा के लिए सब कुछ खत्म हो गया था। वो दिन, वो खूबसूरती, वो खूबसूरती तो नहीं बट वो you know beautiful dress, then वो ज्वेलरी, देन उसके बाद लोगों की तारीफ, वो सब खत्म हो चुका था। मटिल्डा के पति को याद आया कि 10 बजे तक कार्यालय जाना है। शीशे के सामने अपने कंधों से अंगोछे को हटा दिया किसने, मटिल्डा ने, और वे अपने आप को अंतिम बार उस खूबसूरती में निहार रही थी। अचानक से चिल्लाने लगी, उनके गले में हार नहीं था। Clear? Okay. Arose in dismay, it is not possible. उनके हस्बैंड सोने की तैयारी कर चुके थे, लाइक वो सो ही रहे थे क्योंकि उनको ऑफिस जाना था। एकदम से शॉकिंग उठते हैं, वो बोलते हैं ये पॉसिबल ही नहीं है, necklace कहाँ चला गया। Looked in the folds of the dress, उनकी ड्रेस के हर कोने में ढूंढा कि कहीं शायद अटक गई हो, यू नो ज्वेलरी शायद अटक गया हो, necklace तो मिल जाए। Then in the folds of the cloak, पूरी उनकी जो बड़ी सी ड्रेस है उसमें देखा, पॉकेट में देखा, हर जगह देखा, बट कहीं पे भी वो ड्रेस नहीं मिली, ए, कहीं पे भी वो necklace नहीं मिला। You are sure you still had it when we left the minister's house? Yes, I felt it as we came out. तो वो अपनी वाइफ को पूछते कि क्या तुम श्योर हो कि जब हम मिनिस्टर के घर से बाहर आ रहे थे तब भी वो ज्वेलरी थी? तो बोलती हाँ, मुझे महसूस हो रहा था कि necklace था मेरे गले में जब हम मिनिस्टर के घर से आ रहे थे। But if you had lost it in the street, we should have heard it fall. It must be in the cab. Yes, possible. तो उनके हस्बैंड बोलते हैं कि बट अगर तुमने रास्ते में खो दिया है necklace, जब हम चल रहे थे, गाड़ी ढूंढ रहे थे, तो भाई आवाज तो आती ना necklace की गिरने की, तो वो भी नहीं आई। मतलब रास्ते में नहीं, पक्का हम जिस गाड़ी में आए हैं ना उस गाड़ी में वो रह गया होगा necklace. बट उस necklace के बारे में इनको पता भी नहीं, उस गाड़ी के बारे में भी नहीं पता। और इनकी वाइफ बोलती हाँ शायद पॉसिबल है कि गाड़ी में ही necklace गिर गया हो। No number of car. Finally Loisel addressed himself again, went over the track where we went on foot to see if I can find it. Finally कोई नंबर तो था नहीं कैब का, तो कैसे इसको कांटेक्ट करते। तो ये क्या करते हैं, मिस्टर लॉइजल वापस से अपने कपड़े वपड़े पहन लेते हैं, क्योंकि वो सोने जा रहे थे तो उन्होंने घर के कपड़े पहन लिए होंगे। फिर उन्होंने फाइनली अपने कपड़े पहने और वो उस रास्ते पे चल के गए जहाँ पर से ये आए थे, ताकि उस रास्ते में इनको शायद मिल जाए वो necklace. क्लियर? ओके। वर्ड है dismay, which means concern and distress caused by something unexpected. इसका मतलब बेचैनी, संत्रास, घबराहट, हलचल, गड़बड़, यानी कि बहुत ही ज्यादा परेशान होकर वो उठते हैं कि अरे ये तो पॉसिबल नहीं कि necklace कहाँ चला गया। नेक्स्ट है cloak. Cloak means a sleeveless outdoor overgarment that hangs loosely from the shoulders, यानी ऊपर की तरफ पहना होता है और ऐसे हैंग करता है, तो उसमें तो नहीं है necklace, वो भी वो चेक करते हैं। सो बिना बाहों का एक ढीला सा कोट।
मायूसी से वे उठे और कहते हैं कि यह संभव नहीं है। पोशाक की तहों में देखा, क्लोक की सिलवटों में देखा, जेब में देखा, हर जगह देखा, बट कहीं भी उनको वो हार नहीं मिला। तुमको यकीन है कि तुम्हारे पास हार तब भी था जब हम मंत्री के घर से निकले थे? तो उनकी वाइफ कहती है कि हाँ, मुझे हार महसूस हुआ था जब हम बाहर आए, लेकिन अगर हार हमने गली में खो दिया होता तो हमें इसके गिरने की आवाज आती। तो उनके हस्बैंड बड़े स्मार्ट हैं, वो बोलते कि यार गिरने की आवाज तो आती ना अगर रास्ते में भी गिरता तो, यह कैब में होना चाहिए। तो वो कहती है हाँ संभव है कि हाँ भाई कैब में ही होगा नेकलेस। बट कार की संख्या ही नहीं थी इनके पास, कैब की संख्या ही नहीं थी कि भाई गाड़ी का नंबर हो या गाड़ी वाले का नंबर हो, कुछ था ही नहीं इनके पास। अंत में लॉइजल ने फिर से खुद को तैयार किया, रास्ते पर चला गया जहां वे पैदल गए थे, यह देखने के लिए कि क्या वह वहां पर नेकलेस ढूंढ सकते हैं। Clear? Okay. Matilda remained in her evening gown, not having the force to go to bed. Seven o'clock, husband returned, found nothing. अब मटिल्डा जो है वो अपने गाउन में रहती है, चेंज वेंज नहीं करती हैं, ना ही उनमें इतनी ताकत थी कि वो जाके सो सके, बिकॉज पूरी तरीके से वो घबरा चुकी थी कि नेकलेस कहाँ चला गया। फाइनली सुबह के सात बजे और उनके हस्बैंड वापस आए और खाली हाथ वापस आए, उनको नेकलेस कहीं नहीं मिला। Went to the police, cab offices, put an advertisement in the newspapers offering a reward. हर कोशिश कर ली, पुलिस स्टेशन में गए, कैब ऑफिस में गए कि क्या पता वो मिल जाए कैब ड्राइवर या वो गाड़ी। फिर उसके बाद न्यूज़पेपर में भी एडवर्टीजमेंट दे दी कि किसी को अगर नेकलेस मिलेगा तो हम उसको पैसे देंगे। She waited, Loisel returned, evening, face pale, had discovered nothing. Finally पूरा दिन हो गया, शाम तक वो वेट करती रही अपने हस्बैंड का, वो आए घर पे बट कुछ भी नहीं हुआ था, उनको नहीं मिला था कोई भी necklace. Said, write to your friend that you have broken the clasp of the necklace and that you will have it repaired. Finally वो बोलते हैं कि जाके अपने दोस्त को जो है एक लेटर लिख दो जिसमें बता दो उसको कि तुमने जो नेकलेस का जो पीछे का हुक होता है ना जिसे जोड़ के रखते हैं, वो जो क्लास्प है तुमने तोड़ दिया है और तुम इसे ठीक कराओगी, इसीलिए तुम्हें टाइम चाहिए। And will give us time, she wrote as he dictated. और फाइनली उनके हस्बैंड ने जैसे जैसे बोला मटिल्डा वैसे लिख लिख के अपनी दोस्त को भेज देती है ताकि इनको समय मिल जाए नेकलेस को ढूंढने का। फटाफट से देख लो वर्ड गाउन का meaning. A long elegant dress worn as formal occasion, जो पूरी लॉन्ग ड्रेस होती है सबको पता है गाउन क्या होता है। विशेष अवसर के लिए एक औपचारिक पोशाक is what is gown. Next है clasp, which means a device with interlocking parts used for fastening things together. यानी कि कुछ तो ऐसा होता है जैसे यू नो पूरा जुड़ जाता है, जैसे नेकलेस है तो उसमें जो हुक होता है पीछे का, that is what is clasp. So जिसका उपयोग चीजों को एक साथ जोड़े रखने के लिए किया जाता है। डिक्टेटेड यानी स्टेट और ऑर्डर अथॉरिटेटिवली, किसी को बहुत ही अथॉरिटी के साथ बताना कैसे से लिखो, तो वो बोलते जा रहे थे और उनकी वाइफ लिखती जा रही थी। क्लियर? ओके। मटिल्डा अपने गाउन में रही, बिस्तर पर जाने की उनकी ना तो ताकत थी क्योंकि वो बहुत ज्यादा परेशान थी। सात बज गए, उनके पति लौटे बट उन्हें कुछ भी नहीं मिला।
पुलिस के पास गए, कैब ऑफिस में गए, अखबारों में विज्ञापन दिया और इनाम की पेशकश भी रखी कि जो भी हमें लाके देगा वो नेकलेस हम उसे इनाम देंगे। उसने प्रतीक्षा की, लॉयजल लौट आए। शाम का समय था, उनका चेहरा पूरा फीका पड़ चुका था क्योंकि कुछ भी नहीं मिला था। फीका पड़ना यानी निराश हो जाना। कहा कि अपने दोस्त को लिखो कि तुमने हार की जोड़ को तोड़ दिया है और तुम इसे ठीक करवा के दोगी, हमें समय मिलेगा। मटिल्डा ने वैसे ही लिखा जैसा उनके पति ने कहा। फाइनली उन्होंने लिख दिया। अब बट लिख तो दिया है लेटर, झूठ तो बोल दिया है कि हुक टूट गया है, बट नेकलेस मिलेगा कि नहीं मिलेगा भी तो भाई उसके कितने पैसे देने पड़ेंगे, जो भी चीज़ें हैं वो अब आके पढ़ने वाले। क्लियर? ओके। अब आगे की कहानी देखो होता क्या है। एंड ऑफ अ वीक, यानी एक हफ्ता हो चुका है उस इवेंट को और बहुत कोशिश करी नेकलेस को ढूंढने की, बट अब देखते हैं हुआ क्या। हैड लॉस्ट ऑल होप, पूरी उम्मीदें जो हैं वो खो चुके थे ये लोग, कोई भी उम्मीद नहीं थी कि अब नेकलेस मिलेगा। सो या बिल्कुल भी नेकलेस नहीं मिला बिकॉज पता ही नहीं है किधर गया, और गया भी होगा किसी को मिल गया होगा, क्या हुआ we don't know. Loisel older by five years, और इतना ज़्यादा ये लोग परेशान हो गए थे। आपको पता होना चाहिए कि जब ना कोई स्ट्रेस लेता है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टेंशन लेता है, तो आपकी हेल्थ पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। और उस इम्पैक्ट से क्या हो सकता है भाई, आप जो है बहुत ज़्यादा अजीब दिखने लगते हो, या फिर आपकी है ना एज बड़ी बड़ी लगती है, लाइक ऐसा होता है कि बिल्कुल ऐसा लगता है कि पाँच छः साल बड़ा हो गया इंसान, है ना। तो वो यहाँ पे मीनिंग दिया है कि इतनी ज़्यादा तकलीफें हुई हैं इनको इस एक हफ्ते में ढूंढने के लिए necklace, tension, stress, you know middle class family, पैसा नहीं है इतना डायमंड नेकलेस खरीदने का, तो कैसे अब क्या होगा, कैसे लौटाएंगे वो नेकलेस, ये सब सोच सोच के ऐसा लग रहा था कि उनकी उम्र ना जैसे पाँच साल ज़्यादा बड़ी हो गई हो। Declared we must replace this jewel. Again Mister Loisel का आपको पता ही है कि वो हमेशा एक सही एडवाइस देते हैं, हमेशा मतलब उनकी वो फ्रेंड से बोरो करने की नेकलेस की भी एडवाइस इसीलिए थी क्योंकि वो अपनी बीवी को या वाइफ को खुश रखना चाहते थे, वो नहीं चाहते थे कि ये दुखी हो जाएं और इतनी अच्छी पार्टी जो है वो मिस कर दें, राइट। तो वो भी उन्होंने अच्छा सोच के ही कुछ बोला था, बट ठीक है वो मिसेस लॉयजल जो है या मटिल्डा जो है उनको ध्यान रखना चाहिए था, भाई किसी और का नेकलेस पहन के गई हैं तो उसको थोड़ा और एक्स्ट्रा सेफ या सिक्योरिटी के साथ रखना चाहिए था उनको, बट ठीक है वो गलती उनकी है। तो हमेशा से लॉयजल जो है बेचारे परेशान होते ही हैं, और इस बार भी उन्होंने ही एडवाइस दी कि हमें अब और कुछ नहीं रास्ता बचा है, हमें अब रिप्लेस करना पड़ेगा जूल को, यानी कि जो डायमंड नेकलेस दिया था ना मैडम फॉरेस्टियर ने, वैसा ही दिखने वाला वैसा ही नेकलेस इनको वापस लाना पड़ेगा। Shop of the Palace Royal found a chaplet of diamonds. Finally इनकी एक दुकान का नाम, नाम दिया हुआ है जो इनके एरिया में होगा, पैलेस रॉयल, वहां पर इनको एक चैपलेट मिला of diamonds. What is chaplet? एक हार, ठीक है, तो कहते हैं ना हीरो का हार, तो that is going to be chaplet of diamonds. Clear? Seem to them exactly like the one they had lost. और ये वैसा ही दिख रहा था जैसा कि जो मैडम फॉरेस्टर ने दिया था ना इनको पहनने के लिए मटिल्डा को, जो खो गया इनसे, वही वैसा का वैसा नेकलेस दिखने वाला एक चैपलेट ऑफ डायमंड्स कहाँ दिख गया इनको, इस दुकान पे जो पैलेस रॉयल में है।
Valued at forty thousand francs, but ये कितने का था? पूरे चालीस हजार फ्रैंक्स का। Could get it for thirty six thousand और ले दे के बार्गेन करके डिस्काउंट के बाद टोटल ये थर्टी सिक्स थाउजेंड का पड़ गया इनको डायमंड नेकलेस। आपको अगर थोड़ी देर पहले की कहानी याद हो तो भैया चार सौ फ्रैंक्स पे भी इनको इतना लग रहा था कि मतलब you know ज़्यादा अमाउंट है, क्योंकि वो भी उन्होंने कैसे जोड़ जोड़ के जमा किया है वो वही जानते हैं मिस्टर लॉइजल। अब छत्तीस हज़ार पे आ गई भाई बात, थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो ये बहुत बड़ी बात है, राइट। सो ये जो अमाउंट है ये डेफिनेटली इनके लिए कैसा था, बहुत ही बड़ा अमाउंट था। Loisel had eighteen thousand francs his father had left him. अब यहाँ पर फॉर्चुनेटली इनके पास आधा अमाउंट था क्योंकि मिस्टर लॉइजल के जो पापा थे वो कुछ पैसे छोड़ के गए थे, जैसे अपने बच्चों के लिए पेरेंट्स रख के जाते हैं, राइट। तो उनके लिए कितने रख के गए थे, अट्ठारह हजार फ्रैंक्स। सो एटीन थाउजेंड फ्रैंक्स जो हैं वो तो इनके पास ऑलरेडी घर पे थे क्योंकि उनके फादर जो है वो रख के गए थे। बोरोड द रेस्ट, बाकी का जो अमाउंट बचा हुआ है वो उन्होंने उधार लिया। Made ruinous promises, took money from usurers and the whole race of lenders. अब पैसा लेना अट्ठारह हजार तो एक जन से तो मिलेगा नहीं, बहुत अलग-अलग जगहों से लेना पड़ेगा। तो कई लोग होते हैं जो कि अशरर्स यानी कि जो पैसा उधार पे देते हैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे, और अगर आपने इनका सही टाइम पे पैसे नहीं लौटाए तो ये बहुत ज़्यादा घातक हो सकते हैं आपके लिए, इतने ज़्यादा खतरनाक लोग ये होते हैं। तो इन्होंने ऐसे ही कुछ प्रॉमिसेस किए कि भैया मैं इतने टाइम में दे दूंगा या इतना दे दूंगा, जो कि अगर वो नहीं कर पाते तो उनके लिए ऐसा होता जो उनकी लाइफ को पूरी तरीके से रुइन कर देता। तो उन्होंने प्रॉमिसेस किए, अशरर से पैसे लिए, जो भी उधार देते हैं लोग, लेंडर्स जो हैं, उन सबसे थोड़े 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 पैसे इकट्ठे करके फाइनली उन्होंने बाकी का अमाउंट इकट्ठा किया एंड अब छत्तीस हज़ार रुपये इनके पास हो जाएंगे। सो, आप देख सकते हैं कि मिस्टर लॉइजल बेचारे हमेशा ही कितने ज़्यादा परेशान हुए अपनी वाइफ की एक फॉल्स प्राइड की वजह से, वाइफ की नॉट सेटिस्फाइड रहने की वजह से। एंड that is how आपको यहाँ पे एक और चीज़ सीखने को मिलती है कि जितना है उतने में खुश रहो। साथ ही साथ अगर मिस्टर लॉइजल जो हैं वो ऑब्वियसली बिकॉज वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं अपनी वाइफ से, वो तो एक रीज़न था ही जिसकी वजह से उन्होंने ये सपोर्ट किया उनको। अदरवाइज अगर वो भी वाइफ होते तो शायद अपनी वाइफ को समझाते कि देखो ये गलत है, तुम्हें नेकलेस बोरो नहीं करना चाहिए, जितना है उसमें खुश रहो। क्लियर? ओके, चलिए फटाफट से वर्ड्स देख लो। चैपलेट का मतलब होता है अ स्ट्रिंग, यानी फूलों का हार होता है जैसे उसे चैपलेट कहते हैं। वैसे अगर यहाँ डायमंड है तो क्या बोलोगे, डायमंड का हार। ले देके जो हार होता है ना उसे चैपलेट कहते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं रुइनस पे। रुइनस मतलब जो रुइन कर दे, दैट इज डिजास्ट्रस, यानी विनाशकारी प्रोमिसेस किए उन्होंने कि अगर वो फुलफिल नहीं कर पाते ना तो डेफिनेटली बहुत बड़ी कीमत इनको चुकानी पड़ती। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड्स पे आ जाओ, that is usurers. Usurers are money lenders, जो पैसे उधार देते हैं, specially those who lend money on a high rate of interest. Specifically वो लोग जो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे पैसे उधार देते हैं उन्हें अशरर्स कहा जाता है, जिन्हें हिंदी में सूदखोर कहते हैं, ठीक है, यानी इंटरेस्ट खाने वाले। तो आप वर्ड ही देख सकते हो कैसा है कि डेफिनेटली ये लोग खतरनाक लोग होंगे। डन? ओके, चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। सो, एक सप्ताह का अंत हो चुका था, एक वीक खत्म हो गया, सारी उम्मीद खो दी थी। किस चीज की उम्मीद? नेकलेस मिलने की उम्मीद। बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि अब नेकलेस मिलेगा।
लॉयजल उम्र से पाँच साल बड़े हो गए थे, यानी लिटरल लिटरल पाँच साल बड़े नहीं हो गए थे, मतलब उनकी जो कंडीशन दिख रही थी ना, जिस तरीके से वो टेंशन में आ गए थे, उनके चेहरे पे वो स्ट्रेस दिख रहा था, ऐसा लग रहा था कि पाँच साल बड़ी हो गई हो उनकी उम्र। कहाँ गहने को बदलना होगा, और उन्होंने यही डिक्लेयर किया, कह दिया अपनी वाइफ से कि गहने को बदल कर देना पड़ेगा, उसके अलावा हमारे पास और कोई रास्ता नहीं बचता है। रॉयल पैलेस की दुकान पर हीरे का एक हार मिला, उन्हें बिल्कुल वैसा ही लग रहा था जैसा उन्होंने खो दिया था। तो भाई जो मैडम फॉरेस्टियर का हार ये खो चुके थे, बिल्कुल वैसा ही दिखने वाला हार इनको एक मिल गया। चालीस हजार फ्रैंक की कीमत, कितने का था वो? चालीस हजार का, बट थोड़ी बहुत you know discount विस्काउंट के बाद छत्तीस हजार में वो मिल सकता था। यानी ले देके इनको थर्टी सिक्स थाउजेंड फ्रैंक्स चाहिए ही चाहिए थे उस डायमंड के चैपलेट को खरीदने के लिए। लॉयजल के पास अठारह हजार फ्रैंक थे, उनके पिता उनके लिए छोड़ के गए थे, बाकी उधार उन्होंने लिया। खतरनाक वादे किए, सूदखोरों और उधारदाताओं की पूरी जाति से पैसे ले लिए। तो उनके पास अठारह हजार थे, बाकी बचे हुए अठारह हजार जो होंगे वो उन्होंने उधार लिए। किससे लिए? अशरर से लिए, लेंडर्स से लिए, और ऐसे लोगों से लिए कि जिनको अगर जो पैसा नहीं लौटा पाते तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती। क्लियर? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Went to get the new necklace, depositing on the merchant's counter 36,000 francs. Finally ये गए उस दुकान पे, ठीक है, जहां पर ये बोला है जो रॉयल पैलेस वाली जगह, वहां पर फाइनली ये गए और वहां उन्होंने जो भी दुकानदार हैं उसे छत्तीस हजार जो फ्रैंक्स हैं, थर्टी सिक्स थाउजेंड फ्रैंक्स जो हैं वो दे दिए। Madam Loisel took back the jewels to Madame Forestier. और जो मटिल्डा है यानी मैडम लॉइजल हैं, फाइनली वो उस हार को किसके पास लेके गई? मैडम फॉरेस्टियर के पास। Said to her in a frigid tone, should have returned them to me sooner, I might have needed them. भैया एक दिन के लिए उधार दिया था, पूरा एक हफ्ता निकल गया, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो मैडम फॉरेस्टियर है वो थोड़ी सी उदास थी, बहुत बुरी लेडी नहीं है वो, थोड़ी उदास हो गई थी वो, और बहुत ही सख्त कहा, you know tone में उन्होंने कहा कि तुम्हें बहुत जल्दी ये नेकलेस दे देना चाहिए था, अगर मुझे इसकी जरूरत पड़ती तो, लाइक मुझे भी कहीं जाना होता फिर मैं क्या करती, तो तुम्हें मुझे दे देना चाहिए था समय पे। Madame Forestier did not open the jewel box as Madame Loisel feared she would. अभी ये जो नेकलेस है वो वो नहीं है जो मैडम फॉरेस्टियर ने दिया था, राइट? और अगर थोड़ा भी चेंज होता है ना नेकलेस में तो आप आइडेंटिफाई कर लेते हो आपकी चीज़ कौन सी है और कौन सी नहीं, वो आप आइडेंटिफाई कर लेते हो। तो मैडम फॉरेस्टियर अगर वो जूल बॉक्स यानी जो ज्वेलरी का डब्बा है वो खोल के देख लेती तो उनको शायद पता चल जाता कि भैया ये मेरा नेकलेस नहीं है, राइट? तो यही डर लगा पड़ा था मैडम लॉइजल के मन में कि what if अगर मैडम फॉरेस्टियर वो डब्बा खोल लेती है, बट उन्होंने खोल कर भी नहीं देखा। What would she think if she should perceive the substitution? What should she say? Would she take her for a robber? अब ये यही चीजें सोच रही थी मैडम लॉइजल कि अगर ये जो बॉक्स है जूल बॉक्स खोल के देख लेती तो वो क्या सोचती, मतलब कि क्या वो पता लगा लेती कि ये सब्सटीट्यूटेड है, ये रिप्लेस्ड है, इसको अदला बदली करके दिया हुआ है और ये वो नेकलेस नहीं है जो उन्होंने दिया। क्या वो कुछ कहेंगी या क्या कहेंगी, ये उनके दिमाग में चल रहा था। क्या वो उन्हें एक चोर की तरह दिमाग में लेंगी कि ये चोर है, इसने मेरा नेकलेस ले लिया और दूसरा दे दिया।
तो बहुत से प्रश्न चल रहे थे मैडम लॉइजल के मन में, बट उनकी दोस्त बहुत अच्छी हैं, उन्होंने ज्वेलरी बॉक्स चेक भी नहीं किया खोलकर कि भैया इसमें वही नेकलेस है कि नहीं। तो इससे क्या समझ आता है कि मैडम फॉरेस्टियर हेल्पफुल लेडी तो है ही, क्योंकि उन्होंने हेल्प करी अपनी फ्रेंड की, साथ ही साथ वो ऐसी नहीं है कि पैसों के पीछे पागल है कि वो यू नो देख रही हैं कि नेकलेस वैसा है कि नहीं, क्योंकि आपको कई बार क्वेश्चन आ सकता है कि आपको मैडम फॉरेस्टियर के बारे में क्या पता चलता है इस चैप्टर से। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको इकट्ठा करके पूरे आंसर में लिखनी होती है, ठीक है। चलो अब सारे वर्ड्स देख लो। फ्रैंक्स मैं पहले भी बात कर चुकी हूँ, बट अभी मीनिंग देख लेते हैं, करेंसी है। So the basic monetary unit of France, Belgium, Switzerland, Luxembourg and several other countries. तो कुछ कंट्रीज जो हैं वहां की एक मूल मौद्रिक इकाई है जिसे फ्रैंक कहते हैं। डन। नेक्स्ट वर्ड देख लीजिए, frigid. Frigid is stiff और फॉर्मल इन बिहेवियर और स्माइल, लाइक बहुत ही फॉर्मल तरीके से, बहुत ही स्टिफ, एक यू नो कठोर तरीके से कि मतलब टाइम पे दे देना चाहिए था तुमको, इस तरीके से, that is what is frigid. व्यवहार या शैली में कठोर या औपचारिक। परसीव क्या है? बिकम अवेयर और conscious of something, come to realise और अंडरस्टैंड। क्या वो पहचान लेंगी कि ये सब्सटीट्यूटेड नेकलेस है? That is what is perceive करना, लाइक पहचान लेना। सो, समझ जाना कुछ भी चीज को, that is what is perceive करना। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड देखिए, substitution. Substitution is the action of replacing someone और समथिंग विद अनदर पर्सन और थिंग। आप साइंस में भी पढ़ते हो सब्सटीट्यूशन वाली रिएक्शंस, राइट? शायद टेंथ में पढ़ते हो कि नहीं, इलेवेंथ में तो पढ़ते हो आई गेस। तो वहां सब्सटीट्यूशन में क्या पढ़ते हो आप कि एक जो भी आपका एलिमेंट है या जो भी उसमें यू नो पड़ा हुआ मेटल है या व्हाट एवर पीरियोडिक एलिमेंट है, उसको आप दूसरे एलिमेंट से क्या करते हो, चेंज कर देते हो, है ना। तो that is what is substitute करना, अदला बदली करना। सो, प्रतिस्थापन कहते हैं इसको इन हिंदी। तो यहाँ नेकलेस असली वाला नहीं था बल्कि एक दूसरा लाकर दे दिया गया था मैडम फॉरेस्टियर को। डन? ओके, चलिए अब हिंदी में देखो इसी को। सो, नया हार लेने गए, व्यापारी के काउंटर पर छत्तीस हजार फ्रैंक जमा कर दिए। मैडम लॉइजल गहनों को मैडम फॉरेस्टियर के पास वापस ले गई। उसे कठोर स्वर में कहा, यह मुझे जल्द ही लौटा देना चाहिए था, मुझे इसकी आवश्यकता हो सकती थी। तो वो सीधे सीधे कठोर स्वर में इनको कह देती है कि तुम्हें मुझे टाइम पे लौटा देना चाहिए था, अगर मुझे इसकी जरूरत पड़ जाती तो, है ना, तो तुम्हें ये दे देना चाहिए था समय पे, यानी लेट हो गया बहुत। मैडम फॉरेस्टियर गहने का डब्बा नहीं खोलती हैं, जैसा कि मैडम लॉइजल को डर था कि वह करेंगी। तो मैडम लॉइजल को लग रहा था अगर व्हाट इफ अगर वो डब्बा खोल के देख लेती है तो वो डर था उनके मन में, बड़ा सा कुछ भी नहीं हुआ। अगर वह प्रतिस्थापन को समझ लेती तो क्या वो, वो क्या सोचती, लाइक उनके दिमाग में क्या चलता, उन्हें क्या करना चाहिए था या उन्हें क्या कहना चाहिए था या वो क्या कहती, ये सब दिमाग में चल रहा था। क्या वह उसे एक डाकू समझेंगी, क्या वो यू नो एक रॉबर, एक चोर, एक डाकू समझेंगी किसको, मैडम लॉइजल को, कि भाई मेरी चीज लेकर ये चली गई और मुझे दूसरा दे दिया। तो इनके दिमाग में बहुत सारे प्रश्न चल रहे थे। डन? ओके, चलिए आगे बढ़ते देखते क्या होता है। Madam Loisel now knew the horrible life of necessity. Did her part completely heroically, was necessary to pay this frightful debt, would pay it. अब क्या होता है ना, इनकी जो लाइफ है मैडम लॉइजल की, जितना हमको बताया है, हमें क्या लगता है कि इनके पास कुछ भी नहीं है, बट ऐसा नहीं है। देखो इनकी लाइफ में वो सारी बेसिक चीज़ें हैं जो हर किसी की लाइफ में एक you know sort of facility होती है। जैसे इनके पास एटलीस्ट एक घर है, बड़ा घर है रहने के लिए, भले उसकी कंडीशन इतनी प्यारी नहीं है बट घर तो है ना। दूसरी बात, इनके पास एक हेल्पिंग हैंड भी है, यानी मेड सर्वेंट है जो इनका घर का काम करती है, ठीक है। घर के जितने भी काम हैं, बर्तन धोना, कपड़े धोना, ये सब ये नहीं करती हैं। घर के लिए पानी लेके आना, कचरा रख के आना, ये सब चीज़ें वो नहीं करती थी। साथ ही साथ खाना जो है एटलीस्ट बहुत ज़्यादा एक्सक्विजिट नहीं तो बहुत इतना भी बुरा नहीं होता था कि मतलब खाना ही नहीं है इनके पास, है ना। तो खाना भी होता था अच्छा खासा इनके पास। सो सारी चीज़ें थी, बट अब कहानी पूरी तरीके से पलट जाएगी क्योंकि इनने बहुत बड़ी गलती कर दी है, पूरे पैसे चले गए जो घर में थे। तो अब इनको पैसों की कटौती तो करनी है, साथ ही साथ जो अट्ठारह हजार रुपये और उसका जो इंटरेस्ट है जो भरना है वो बहुत ज़्यादा you know एक प्रॉब्लम हो गई खड़ी कि उसको अब समय से भरना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन्होंने पैसे नहीं लौटाए तो आपको पता है फिर क्या होगा, राइट। सो ये चीज़ हो गई है कि अब इनको नेसेसिटी क्या होता है ना, जब किसी की लाइफ में बहुत लाइक ऐसे कई लोग होते हैं जिनके पास बहुत कम पैसे होते हैं ना, तो रोज़ की भी जो ज़िंदगी बिताना ना बड़ी मुश्किल हो जाती है। कभी-कभी खाने के लिए पैसे नहीं होते, कभी नॉर्मली you know घर नहीं होता प्रॉपरली रहने के लिए, सारी चीज़ों के लिए मेहनत करनी पड़ती है। वो चीज़ें ये नहीं कर रही थी, बट इनको वो भी नहीं पसंद आ रहा था, है ना, बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं किया उन्होंने अपनी लाइफ को। तो अब इनको नेसेसिटी वाली खतरनाक ज़िंदगी जीनी पड़ेगी जहाँ पर इनको हर एक चीज़ के लिए सोच समझ के चलना पड़ेगा। उन्होंने अपना जो पार्ट था वो तो करा, लाइक उनको देकर आना था नेकलेस, और बहुत ही हिम्मत के साथ किया उन्होंने कि वो नेकलेस देकर आ गई मैडम फॉरेस्टर को। बट अब क्या था भैया, अब बारी आती है जो भी इन्होंने खतरनाक जो उधार लिया हुआ है ना, जो फ्राइटेंड बिल्कुल फ्राइटफुल डेथ लिया हुआ है, वो अब इनको पे करना है। So sent away the maid. सबसे पहले इन्होंने जो भी इनके घर में हेल्पिंग हैंड थी, जो भी सर्वेंट थी, उसको मना कर दिया, ठीक है, क्योंकि उसको पैसे देने के लिए होंगे नहीं तो वो बच जाएंगे। मेड निकाल दी। चेंज देयर लॉजिंग्स, जहां पर ये रहते थे ना वो जगह भी चेंज कर दी इन्होंने, शायद वहां पर ज़्यादा खर्चा होता था, किराया ज़्यादा जाता होगा, तो अब ऐसी जगह शिफ्ट होंगे जहां पर रेंट कम हो। Rented some rooms in an attic. Attic बहुत ही छोटी सी जगह होती है और वहां पर इन्होंने कुछ कमरे जो हैं छोटे-छोटे कमरे रेंट पे ले लिए, जहां रेंट कम रहेगा, घर पर छोटा रहेगा और वहां पर ये रहने वाले हैं। Learn the odious work of a kitchen. अभी तक किचन के जो काम होते हैं ना, कपड़े, सॉरी कपड़े थोड़ी धोते किचन में, बर्तन धोना, you know खाना बनाना, सब कुछ करना, वो सारी चीजें ये नहीं करती थी। तो अब इनको ये भी काम करना पड़ रहा था, तो धीरे धीरे वो ये सब कुछ सीखने लग गई। Washed dishes, soiled linen, clothes and dish clothes. She hung on the line to dry, took down the refuse to the street each morning and brought up the water, stopping at each landing at to catch her breath. अब इनकी जो लाइफ थी वो देखो कैसी हो गई थी। घर का सारा काम ये खुद करने लगी थी, इनको बर्तन खुद धोने पड़ते थे, जो भी कपड़ों में नहीं तेल वेल लग जाता है, सब क्लीनिंग क्लोथ जो होते हैं that is soiled linen, तो वो साफ करना होता था। क्लोथ्स जो भी कपड़े हैं वो सब घर के धोने पड़ते थे। डिश क्लोथ्स जो बर्तन के समय कपड़े इस्तेमाल किए जाते हैं पोंछने के लिए एवरीथिंग, किचन में कपड़े लगते हैं, वो धोना पड़ता था। सारे कपड़ों को धोकर इनको सब सुखाना, देखो हमारे लिए बड़ी आम बात है कि ये कौन से बड़े काम हो गए, राइट, बट इन्होंने कभी कुछ ऐसा किया नहीं है और अब करना पड़ रहा है, तो डेफिनेटली इनके लिए क्या होगा, बहुत डिफिकल्ट होगा, राइट। तो इसीलिए ये सब आपको बताया कि देखो जिंदगी कैसी पलट गई किसकी, मटिल्डा की, जस्ट बिकॉज उनकी गलती थी इसीलिए। तो वो सारे कपड़े सूखने के लिए डालती थी। देन उसके बाद जो भी दिन भर का कचरा है वो सुबह जाकर नीचे जाना पड़ता था देने के लिए कचरा। देन उसके बाद पानी जो है वो ऊपर भर के लाना पड़ता था, तो उनको नीचे जाना है, पानी भरना है, सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर कमरे तक जाना है पानी लेकर। तो ये इनके लिए कोई आम बात नहीं थी। तो इसीलिए जब भी ये पानी भरकर लेके जाती थी ऊपर तक, तो इनकी जो है ऐसा होता है ना, सांस लेने में दिक्कत होती है, आप थक जाते हो, हांफने लगते हो। तो वो यही करती थी, थोड़ी देर चलती थी, बाल्टी रखती थी, फिर उसके बाद हांफने लगती थी। She used to take you know some kind of breath and then she would again continue, यानी कि वो थोड़ी देर सांस लेती थी फिर कंटिन्यू करती थी। तो इस तरीके से उनकी जिंदगी बदल चुकी थी। डन, ओके, चलिए फटाफट से इन वर्ड्स को देख लीजिए। नेसेसिटी बहुत ही आसान वर्ड है, द स्टेट और फैक्ट ऑफ बीइंग रिक्वायर्ड, यानी कि जरूरत। जरूरत क्या होती है ना लाइफ की, वो इनको अब समझ में आने वाला है। फ्राइटफुल यानी वेरी अनप्लेजेंट, सीरियस, शॉकिंग, बहुत ही बुरा या अप्रिय, समथिंग जो बहुत डरावना है, बहुत ही बुरा है, बिल्कुल भी प्रिय नहीं है। नेक्स्ट वर्ड आ जाइए लॉजिंग्स पे। लॉजिंग्स का मतलब है टेम्पररी अकोमोडेशन, अस्थायी आवास, ऐसी जगह जहां पर आप हमेशा नहीं रहते हो, है ना। टेम्पररी होता है यानी कि आप थोड़े टाइम के लिए किराए पे रहते हो, कहीं पे भी रहते हो, तो वो आपका परमानेंट घर नहीं कहलाता, आपका टेम्पररी एड्रेस कहलाता है वो, है ना। तो वैसा ही अस्थायी रहने की जगह। एटिक क्या है? स्पेस और रूम इनसाइड और partly inside the roof of a building. किसी भी बिल्डिंग के छत के नीचे जो कमरा होता है ना, छत के एरिया में, उसे एटिक कहा जाता है। सो घर के भीतर प्रायः सामान रखने के लिए प्रयुक्त छत के बिल्कुल नीचे स्थित छोटी सी जगह जिसे अटारी कहा जाता है। अटारी में इन्होंने कमरे जो है रेंट पे लिए हैं, मतलब इतनी छोटी जगह पे इनको अब रहना पड़ रहा था। अगला वर्ड है odious, which means extremely unpleasant, repulsive, ऐसे काम जो you know आपको मजा नहीं आता है, they are like sort of disgusting for you, so that is what is अत्यधिक अरुचिकर, जिसमें आपको बिल्कुल मजा नहीं आता। अभी कोई है जिसको घर के काम ही नहीं पता है, जिसको किचन विचन के काम, घर के काम में कोई इंटरेस्ट नहीं है, अब उसे वो मजबूरी में करना पड़ रहा है, तो उसके लिए क्या होगा, वो बहुत अजीब होगा, अनप्लेजेंट होगा। दैट इज व्हाट इज यहाँ कंडीशन है किसकी, मटिल्डा की। क्लियर? ओके, चलिए अब इसी को हिंदी में देखते हैं। सो मैडम लॉइजल अब आवश्यकता के भयानक जीवन को जानती थी। अब उनको समझ आ रहा है कि क्या होता है आवश्यकता वाला जीवन। अपना काम पूरी तरह से वीरता से किया। क्या काम था भाई? नेकलेस देकर आना मैडम फॉरेस्टियर को। इस भयानक ऋण को चुकाना अब आवश्यक था। तो अब नेक्स्ट काम है इस ऋण को चुकाना। ऑब्वियसली कमाएंगे तो उनके हस्बैंड, बट पैसे बचाने का काम इनकी वाइफ करने वाली है, राइट, ताकि छोटी छोटी चीजों में भी कम खर्चा हो, वो सेव होता जाए और वो इंटरेस्ट और पैसा जो है वो लौटा दे। नौकरानी को मना कर दिया, अपना आवाज बदल दिया, एक अटारी में कुछ कमरे किराए पर लिए, रसोई का अरुचिकर काम सीखा या खुद ही करने लग गई सारे काम। बर्तन धोए, गंदे जो लिनन के कपड़े होते हैं, जो लिनन का कपड़ा होता है ना, वो आप यूज करते हो किचन वगैरह में बर्तन वगैरह साफ वाफ करने के लिए, वो कपड़े और बर्तन पोंछने के कपड़े सब धोए, उन्हें सूखने के लिए डाला। कचरा रोज सुबह नीचे ले जाती थी, पानी ऊपर लेकर आती थी, उनकी सांस पकड़ने के लिए प्रत्येक बार रुक जाती थी। कि अब पकड़ना क्या होता है, सांस लेना, हाफते हो ना जब आप, that is what is the meaning. Clear? Okay.
Clothed like a woman of the people, went to the grocers, butchers, fruiterer, basket on her arm, shopping, haggling to the last sou of her miserable money. अब हुआ क्या भाई, ये तो घर के काम हो गए, है ना। अभी जो बाहर जाके सब्जी लाना है, एवरीथिंग लाना है, वो सब भी ये खुद करती थी, ठीक है। तो ये ऐसी हो गई थी कि अब नहीं ऐसे बिल्कुल गाउन पहन के बिल्कुल प्रिटी प्रिटी बन के घूमती थी, नो। अब ये बिल्कुल आम जैसे औरतें होती ना, जो बिल्कुल, अ, मिडिल क्लास फैमिली या पुअर फैमिलीज में जो बिल्कुल लेडीज़ होती हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि you know dressed up हैं प्रॉपरली या नहीं, नॉर्मल कपड़े पहने, घर के काम किए, वैसी लाइफ हो चुकी थी किसकी, मटिल्डा की। तो वो बढ़िया अपना शॉपिंग का बास्केट लेकर हर जगह खुद ही खरीदारी करने जाती थी। वो सब्जी लेना हो, वो मीट खरीदना हो, वो फ्रूट्स खरीदना हो, और जब ये चीज़ें खरीदती थी तो एक एक रुपए की भी लिए भी वो बहुत ज़्यादा मोल भाव करती थी, एक एक रुपया बचाने के लिए, है ना। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली उस वक्त उनके लिए एक रुपए की भी बहुत बड़ी कीमत थी। Husband worked evenings, putting the books of some merchants in order. Nights often did copying at 5 sous a page. Also, wife तो कर ही रही है स्ट्रगल, हस्बैंड भी बेचारे परेशान हो गए अपनी वाइफ की गलती की वजह से। वो बहुत डबल ट्रिपल काम करने लग गए। शाम शाम तक काम करते थे, जो भी दुकानदारों की जो बुक्स वगैरह होती थी वो तो उनका काम था ही, ऑर्डर में रखना एंड एवरीथिंग। उसके अलावा रात के टाइम पे भी इन्होंने एक्स्ट्रा काम लेके रखा था। वो क्या करते थे, वो कॉपिंग करते थे, यानी कि जैसे कोई पर्टिकुलर चीज़ है उसको वापस से लिखना है, कॉपी करना है, तो वो करते थे। एक पेज के 5 सोज उनको मिलते थे। This life lasted for 10 years, end of 10 years restored all. और ये पूरी चीजें जो है ना 10 साल तक चलती रही उनकी लाइफ में, यानी 10 साल तक वो ऐसी ही जिंदगी काटते रहे हैं जहां डबल ट्रिपल काम कर रहे हैं, मटिल्डा घर के पूरे काम कर रही हैं, अपना कोई ध्यान नहीं रख सकते, एक एक पैसा बचाना है, और ये 10 साल लग गए इनको उधार चुकाने में। क्लियर? फटाफट से देख लीजिए हैंगलिंग और हैगलिंग और सॉस का meaning. Haggling is dispute a bargain persistently specially over the cost of something. किसी की कीमत को लेकर आप लगातार अगर किसी से बहस कर रहे हो, लड़ रहे हो कि भैया कम करो, नहीं भैया ज्यादा है, that is what is haggling. So मोल भाव करना। सोर्स क्या है? A former French coin of low value, कम मूल्य का एक पूर्व फ्रांसीसी सिक्का, बहुत ही कम वैल्यू का एक कॉइन होता है, ठीक है। तो आप सॉर्ट ऑफ ऐसे कर सकते हो कि एक एक पैसे के लिए अब ये लड़ रही थी, that is what is sou. Clear? Okay, चलिए अब इसी को हिंदी में देखो। आम लोगों की तरह कपड़े पहनने लगी, यानी कि अब उनको नहीं था कि मेरे को बढ़िया गाउन्स पहनने हैं, खूबसूरत बन के चलना है, ऐसा कुछ भी नहीं था। किराना लेने जाती थी, कसाई के यहाँ भी खुद जाती थी, फल लेने भी जाने लगी। उसकी बाह पर टोकरी रखकर खरीदारी करते समय एक एक पैसे के लिए मोल भाव करती। अब उनको एक एक रुपए एक एक पैसे के लिए मोल भाव करना पड़ रहा था। पति शाम को भी काम करते थे, कुछ व्यापारियों की किताबों को क्रम में रखना, ऑर्डर में रखना। रात को अक्सर 5 सूस में एक पेज कॉपी करते थे। 10 साल तक चला यह जीवन। 10 साल का अंत हुआ और अंत में क्या हुआ, सभी पैसे लौटा दिए। सो 10 साल हो गए हैं, 10 साल तक ये यही लाइफ जी रहे हैं उस एक नेकलेस की वजह से, और अब 10 सालों के बाद फाइनली पूरा उधार लौटा दिया है। क्लियर? ओके।
Madame Loisel seemed old, became a strong, hard woman, crude woman of the poor household. जो मैडम लॉइजल हैं वो बहुत ज़्यादा अब एज वाली लगने लगी थी। She seemed old because obviously life change हो गई थी, स्ट्रेस बढ़ गया था, टेंशन बढ़ गया था, काम बढ़ गए थे, अपने ऊपर ध्यान नहीं दे सकती थी, आराम नहीं कर सकती थी। तो अब उनकी एज ना जितनी होनी चाहिए उससे बहुत ज़्यादा दिखने लग गई थी और सॉर्ट ऑफ वो अब बुढ़ी दिखने लग गई थी, ओल्ड हो गई थी। Became a strong hard woman, crude woman of the poor household. और पहले वो कैसी थी, young charming delicate lady you know, but अब वो हो गई थी बिल्कुल एक स्ट्रॉन्ग वुमन, जैसे कि पुअर हाउस होल्ड की लेडीज होती है ना, they are very strong, they can do anything, that is how वो बन चुकी थी। कौन? मटिल्डा। हेयर बैडली ड्रेस्ड, उनके बाल कभी प्रॉपरली बने हुए नहीं होते थे, बहुत बुरी तरीके से बाल थे उनके। स्कर्ट्स और ही कपड़े इधर उधर जा रहे हैं, स्कर्ट्स जो हैं उन्होंने कैसा भी कोई भी पहना हुआ है, it was not like proper. Hands red, काम कर करके हाथ पूरे लाल हो चुके थे। Spoke in a loud tone, पहले वो बड़ी डेलिकेट वॉइस में बात करती थी, yes okay and everything, because वैसी लाइफ थी। अब क्या हो गया था कि भैया एक ऐसा नहीं होता ऐसा, तो टोन ही चेंज हो जाती है ना, वैसे टोन चेंज हो गई थी इनकी। Wash the floors with large pails of water. What is pail? बाल्टी, बकेट, ठीक है। तो बहुत भारी भारी जो बाल्टियां हैं पानी की भर भर के वो पूरा फ्लोर धोती थी। पहले वो इतना कुछ नहीं करती थी काम, बट अब ये सब कुछ उनको करना पड़ता था। Sometimes when husband at office, कभी कभार ऐसा होता था जब उनके हस्बैंड ऑफिस में हुआ करते थे, would seat herself before the window, वो खिड़की के सामने बैठ जाया करती थी। Think of that evening party of former times, ball where she was so beautiful and so flattered. और बैठ के वो यही सब सोचती रहती थी उस दिन के बारे में कि कितनी अच्छी पार्टी थी उस दिन, मैं कितनी अच्छी लग रही थी, मुझे लोगों ने कितना ज़्यादा यू नो तारीफ की, प्रेस किया, प्रशंसा की। तो वो अच्छे अच्छे जो दिन था ना उनका, वो सारी जो मोमेंट्स थे वो सब बार बार सोचती रहती थी। How would it have been if she had not lost the necklace, who knows. और फिर ये था कि भैया अगर वो नेकलेस नहीं खोती तो लाइफ कितनी अलग होती, वो खुश रहती एटलीस्ट, बट पता नहीं आगे क्या होता उसके बाद भी। बट ठीक है, लाइफ अभी क्या है कि दस साल जो है लाइफ पूरी तरीके से ऊपर नीचे हो गई। क्लियर? चलिए वर्ड्स देख लीजिए। क्रूड वर्ड क्या है? अनसोफिस्टिकेटेड यानी बहुत ही कठोर। अभी यहाँ क्रूड का मतलब क्या होता है, लाइक जो बहुत ओरिजिनल होता है, है ना, दैट इज बिल्कुल भी चार्मिंग, यू नो सोफिस्टिकेटेड, ऐसा कुछ नहीं है, लाइक बिल्कुल हार्ड कोर अनसोफिस्टिकेटेड। और है not in the correct position और शेप, ट्विस्टेड यानी उल्टा फुल्टा, यानी प्रॉपरली भी ड्रेस नहीं होती थी वो, जैसे कपड़े मिले फटाफट से पहने और काम किया। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड है पेल्स। पेल्स का मतलब होता है एक बकेट, दैट इज बाल्टी। और फ्लैटर्ड इज लैविश प्रेज और कॉम्प्लीमेंट्स ऑन समवन, खुशामद या चापलूसी करना। Sort of people were like wow Matilda you are looking so beautiful, ऐसे ऐसे करके दिया था ना कि every man there wanted to, every man there wanted to come and talk to Matilda and they were like कि wow she is looking so beautiful, ऐसे करके सब कुछ दिया है ना बिगनिंग में, वही चीज यहाँ दी है। तो फ्लैटर करना मतलब बहुत ही ज्यादा ऐसे इतनी तारीफ करना, सॉर्ट ऑफ चमचागिरी कर रहे हो। क्लियर? ओके चलिए अब इसी को हिंदी में देखो।
सो मैडम लॉइजल बूढ़ी लगने लगी थी, मजबूत औरत बन चुकी थी, गरीब घर की आम औरत जैसी बन चुकी थी। बाल खराब हो चुके थे, कपड़े सही ढंग से नहीं पहने थे, स्कर्ट उल्टा पुल्टा था, हाथ लाल हो चुके थे, तेज स्वर में बोलने लगी थी, फर्श को पानी की बड़ी बाल्टी से धोया करती थी। तो ये क्यों दिया हुआ है कि भैया उनकी लाइफ कैसे बदल गई। तो आपको क्वेश्चन अगर आता है कि मटिल्डा की लाइफ कैसे बदल गई तो आपको ये सब कुछ मेंशन करना है, ठीक है। फिर है कभी कभी जब उनके पति दफ्तर में होते थे, खिड़की के सामने वे खुद बैठकर पुराने समय की उस शाम को याद किया करती थी, उस पार्टी के बारे में सोचती थी जिस नृत्य सभा में वे बहुत ही खूबसूरत थी और खुश मिजाज थी और लोग क्या कर रहे थे, इनकी बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे थे। अगर वह हार न खोती तो क्या होता कौन जाने, किसी को नहीं पता कि क्या होता, बट अभी क्या हुआ है वो हम सबको पता है। क्लियर? ओके, चलिए अब आगे देखते हैं। How singular is life and how full of changes, how small a thing will ruin or save one. ये बहुत अच्छी लाइन है, आपको इस पे भी क्वेश्चन दिया जा सकता है कि भैया इसको एक्सप्लेन करो कि लाइफ जो है वो कितनी सिंगुलर है। लाइक जिंदगी बहुत अनसर्टेन है, आपको नहीं पता अभी अगले मिनट में क्या होने वाला है, आपको नहीं पता अगले दिन क्या होगा, है ना। तो जिंदगी में कभी भी कुछ भी हो सकता है, आप कुछ नहीं कह सकते। That is the meaning of how singular is life, full of changes, सिर्फ परिवर्तन ही परिवर्तन देखने को मिलेंगे आपको लाइफ में। उसके बाद how small a thing will ruin और सेव वन, एक छोटी सी चीज आपकी जिंदगी बना सकती है, एक छोटी सी चीज आपकी जिंदगी पूरी तरीके से खराब कर सकती है, है ना। जैसे यहाँ पर खराब करने का एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर ये नेकलेस की बात जिद नहीं करती और वो छोटी सी हरकत नहीं होती कि नेकलेस खोता नहीं, तो उनके दस साल ऐसे चले नहीं जाते। तो एक छोटी सी चीज लाइफ को बढ़ा भी सकती है, बना भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। One Sunday was taking a walk, Champs Elysees to get rid herself of the cares of the week. एक शाम की बात है जब संडे का दिन है और ये एक गार्डन में चैम्प्स एलिसिस करके कोई जगह, वहां पर वॉक कर रही थी ताकि उन्होंने जो हफ्ते भर में काम वाम किया, जो थकान थी वो सब चीजें जो हैं वो चली जाएं। तो सॉर्ट ऑफ अपने आप को फ्रेशन अप करने के लिए वो वॉक कर रही थी। Suddenly perceived a woman walking with a child. Suddenly perceive मतलब पहचान जाना, समझ जाना, है ना। सडनली इन्होंने एक लेडी को पहचान लिया जिनके साथ एक छोटा बच्चा भी था। वॉज मैडम फॉरेस्टियर। कौन थी वो? मैडम फॉरेस्टियर थी। कौन मैडम फॉरेस्टियर? जिनका नेकलेस इनसे खो गया था। स्टिल यंग, प्रिटी, अट्रैक्टिव। अभी भी मैडम फॉरेस्टियर वैसी ही थी, खूबसूरत, यंग, अट्रैक्टिव। मटिल्डा भी वैसी ही होती अगर ये दस साल उनके ऐसे नहीं बीतते तो। Madame Loisel affected, should she should she speak to her? Yes, certainly. Now that she had paid, she would tell her all. Why not? Approached her, good morning, Jeanne. अब होता क्या है कि मैडम लॉइजल जो है ना, जैसी देखती है मैडम फॉरेस्टियर को तो थोड़ी ऐसे सोचने लगती है कि क्या मैं उससे बात करूं, क्या होगा। फिर वो सोचती है कि बिल्कुल अब तो मैं बात कर सकती हूँ, मैंने बिल्कुल पूरी तरीके से पैसा लौटा दिया है, पूरे हमने थर्टी सिक्स थाउजेंड जो थे, दैट इज एटीन थाउजेंड का उधार और बाकी का जो इंटरेस्ट इंटरेस्ट है वो सब हमने लौटा दिया है, तो मैं अब बिल्कुल बात कर सकती हूँ, क्यों नहीं कर सकती। और ये जाती है अपनी दोस्त के पास, उनको ग्रीट करती है, बोलती है गुड मॉर्निंग, और उनका नाम क्या है मैडम फॉरेस्टियर का, जियान, तो उनको बोलती है गुड मॉर्निंग जियान। क्लियर? चलो इसी को हिंदी में देखो।
जीवन कितना विलक्षण है और कितने परिवर्तनों से भरा है, कितनी छोटी चीज किसी को बर्बाद कर देती है या बचा लेती है। तो ये चीज भी है जो आपको सीखने को मिलती है इस पर्टिकुलर चैप्टर से। एक रविवार सैर कर रही थी चैम्प्स एलिसिस में खुद को सप्ताह की चिंताओं से मुक्त करने के लिए। अचानक एक महिला को एक बच्चे के साथ चलते हुए देखा। क्या ये मैडम फॉरेस्टियर हैं? अभी भी युवा, सुंदर और आकर्षक। मैडम लॉइजल बहुत प्रभावित हो गई किनको देखकर, मैडम फॉरेस्टियर को, और वो ये सोचने लगी क्या उसे उससे बात करनी चाहिए। फिर उन्होंने अपने आप को जवाब दिया कि हाँ जरूर। अब जब उन्होंने भुगतान कर दिया था तो वह उसे सब कुछ बता सकती हैं कि भैया क्या क्या हुआ, अब तो बिल्कुल बोल सकती हैं और क्यों नहीं। तो वो उसके साथ पहुंचती हैं, उसके पास जाती हैं अपनी फ्रेंड के पास और उनको ग्रीट करती हैं सुप्रभात यानी गुड मॉर्निंग जी हाँ। क्लियर। अब देखते हैं आगे क्या होता है, ये बताएंगी कैसे क्या हुआ दस साल का, क्या आपको कुछ लास्ट में एंडिंग अजीब मिलने वाली है, वो सब हम देखते हैं। Clear, okay. Friend not recognize her, astonished to be so familiarly addressed by this common personage. अब इनकी जो दोस्त थी वो नहीं पहचान पाती कि ये कौन है, मतलब ये मटिल्डा है, उनको बिल्कुल नहीं समझ आया। क्यों? क्योंकि मटिल्डा पूरी तरीके से बदल चुकी थी, वो वैसी नहीं थी जैसी वो पहले दिखती थी, राइट। तो उनको पहचान ही नहीं पाई मैडम फॉरेस्टियर। बट हाँ, वो जरूर शॉक्ड थी, एस्टोनिश्ड यानी शॉक्ड हो जाना। क्यों शॉक्ड थी? कि कोई ऐसा इंसान जिसे वो जानती भी नहीं है, वो इतने मतलब अच्छे से उनसे बात कर रही है, उनका नाम बोल रही है जियान, मतलब ये मुझे जानती है बट मैं नहीं जानती उसको, तो इस तरीके से वो थोड़ी शॉक्ड हो गई। स्टैमर्ड, और ये थोड़ा हकला के बात करती है, थोड़ा रुक के, क्योंकि उनको पता नहीं चल रहा कौन है, और बोलती है madam I do not know, you must be mistaken, no I am Matilda Loisel. तो ये सीधे बोलती है कि मैडम मुझे नहीं पता आप कौन हैं, शायद आपको गलत फहमी हुई है, आप जिससे बात करें शायद आप कुछ और समझ रहे हैं मुझे। तो वो बोलती हैं मटिल्डा कि नहीं नहीं मैं मटिल्डा लॉइजल हूँ, यानी मैं मटिल्डा हूँ भैया तुम्हारी दोस्त, मेरे को कोई गलती नहीं हुई है और तुम मैडम फॉरेस्टर ही हो। Friend uttered a cry of astonishment, my poor Matilda, how you have changed. और इनकी जो दोस्त है, जो फ्रेंड है, वो एकदम से शॉक्ड हो जाती है। She is like what Matilda, ऐसे टाइप का। And she was like my god Matilda तुम कैसी बदल गई हो, and you know you have changed, and why you have changed, how you have changed, क्या हुआ ऐसा कि तुम इतना ज्यादा बदल गई हो। Yes, have had some hard days since I saw you, some miserable ones, all because of you. You recall diamond necklace you loaned me to wear to the minister's ball. तो मटिल्डा बोलती है कि हाँ, क्योंकि मैंने जब से तुम आपसे लास्ट टाइम मिली थी, लाइक वो अपनी दोस्त को बोलती है जब से तुमसे जब आखिरी बार मिली थी उस दिन के बाद से बहुत ही कठिन दिन रहे हैं मेरी जिंदगी के, और ये सब कुछ सिर्फ तुम्हारी वजह से हुआ है। कैसे? क्योंकि तुम्हें अगर याद हो तो तुमने मुझे एक डायमंड नेकलेस दिया था मिनिस्टर के यहाँ नृत्य सभा बॉल इवेंट में पहनने के लिए। और फिर वो इस तरीके से उनसे पूछती है। अभी आगे वो बताएंगी क्या हुआ, पहले इन वर्ड्स का मीनिंग देख लेते हैं। Astonished is greatly surprised और impressed, यानी अमेज, किसी चीज को देखकर जब आप सरप्राइज्ड हो जाते हो, और अमेज that is आश्चर्यचकित, that is what is Astonished. Next वो नेक्स्ट वर्ड है आपका पर्सोनेज, जिसमें पर्सन दिख रहा है तो बहुत ध्यान में रख सकते हो बहुत आसानी से। A person used to express importance और एलिवेटेड स्टेटस, विशिष्ट महत्वपूर्ण व्यक्ति, कि भैया ये जो कॉमन सा व्यक्ति है, महत्वपूर्ण व्यक्ति इन कॉमन सा व्यक्ति है, ठीक है। यहाँ पर तो कॉमन पर्सोनेज का है, पर्सोनेज होता है महत्वपूर्ण व्यक्ति, बट कॉमन सा व्यक्ति है, ठीक है, सो कॉमन पर्सोनेज। तो एक नॉर्मल इंसान जो है वो इतने अच्छे से इनको बोल रहा है तो ये शॉक्ड हो गई कि भैया ये कौन है, मैं you know वो आश्चर्य में थी कि मैं तो नहीं जानती इसको। नेक्स्ट वर्ड देखो स्टैमर्ड। स्टैमर्ड का मतलब है speak with sudden involuntary pauses and a tendency to repeat the initial letters of words, हकलाना। यही वर्ड स्टैमर्ड आपको भोली चैप्टर में भी काम आने वाला है, तो ध्यान से सुन लो। स्टैमर्ड का मतलब हकला के बात करना होता है, जब इंसान रुक रुक के बात करता है ना, that is what is stammer. अभी ये नेचुरली किसी का प्रॉब्लम भी हो सकता है, ठीक है, या फिर स्टैमर करते हो तब जब आपको समझ नहीं आता कि मैं क्या बोलूँ, लाइक हाँ ठीक है, आई वांट टू से, ऐसे करके बात करते हैं ना, that is what is stammer. Clear? Next word recall मतलब फिर से याद करना। So bring a fact, event और situation back into one's mind, यानी रिमेंबर समथिंग। सो अतीत की कोई बात, तथ्य, घटना, क्रिया या किसी को भी याद करना। तो क्या तुम्हें याद है वो डायमंड नेकलेस, तो रिकॉल करना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है लोन्ड। लोन्ड वैसे सबको पता होगा, लेंड सम ऑफ मनी और आइटम ऑफ प्रॉपर्टी, उधार देना। तो तुमने मुझे उधार दिया था या you know ऐसे दिया था पहनने के लिए वो डायमंड नेकलेस। क्लियर? चलो अब इसी को हिंदी में देखो। दोस्त उसे नहीं पहचान पाई, इस आम इंसान द्वारा इतने परिचित रूप से संबोधित किए जाने पर चकित थी कि भाई ये इंसान को मैं जानती नहीं, बट ये इतने अच्छे से मुझे बुला रही है जैसे ये मुझे सच में जानती है, तो ये कौन है? हकलाई, मैडम मुझे नहीं पता, आपसे गलती हुई होगी। नहीं मैं मटिल्डा लॉइजल हूँ। तो वो बोलती है मुझे नहीं पता आप कौन है, शायद आपसे गलती फहमी हो गई है। बोलती नहीं, नहीं कोई गलती गलती वलती नहीं हुई है, मैं कौन हूँ, मैं मटिल्डा हूँ। सहेली ने चौंक कर मुस्कुर पुकारा, मेरी बेचारी मटिल्डा तुम कैसे बदल गई हो, लाइक तुम ऐसी कैसे दिखने लगी हो। हाँ तुम्हें देखने के बाद कुछ कठिन दिन रहे हैं, कुछ दयनीय, सब तुम्हारी वजह से। तुम्हें याद है हीरे का वो हार जो तुमने मुझे मंत्री की नृत्य सभा में पहनने के लिए उधार दिया था। अब देखते हैं इनकी फ्रेंड जो है उनको ये सब कुछ याद है या नहीं। I lost it. How? Since you returned it to me. I returned another to you exactly like it. Taken us 10 years to pay for it, not easy for us who have nothing. तो यहाँ पर वो बताती हैं कि वही नेकलेस जो है मैंने खो दिया था, मैं जो हूँ उसको घुमा चुकी हूँ। तो उनकी दोस्त बोलती कैसे तुमने खो दिया, तुमने तो मुझे वो रिटर्न कर दिया था। तो ये बोलती है कि हाँ मैंने तुम्हें रिटर्न तो किया, बट वही नेकलेस नहीं, उसके जैसा दिखने वाला नेकलेस मैंने तुम्हें रिटर्न किया था, और हमें 10 साल लग गए उसके पैसे चुकाने में, और वो भी ऐसे लोगों के लिए तो बिल्कुल आसान नहीं था जिनके पास कुछ भी नहीं है। हमारे पास कुछ भी नहीं था, एक रुपए भी नहीं थे, और हमको पूरे पैसे लौटाने थे। But has finished, I am decently content. But अब फाइनली जो उधार है वो खत्म हो चुका है, हमने पूरे पैसे लौटा दिए हैं और मैं अब बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड हूँ कि ठीक है अब सब कुछ हो गया खत्म। Madam Forestier stopped short. You say that you bought a diamond necklace to replace mine.
मैडम फॉरेस्टियर थोड़ी देर के लिए रुक जाती हैं एंड she is like, तुम्हारे कहने का क्या ये मतलब है कि मेरे नेकलेस को रिप्लेस करने के लिए तुमने एक असली डायमंड का नेकलेस खरीदा? मटिल्डा कहती हैं, you did not perceive it then, were just alike, smile with proud and simple joy. तो मटिल्डा बोलती क्यों तुम्हें उस वक्त पता नहीं चला, तुम्हें तब से मतलब दस साल में ये समझ नहीं आया कि वो वाला नेकलेस नहीं है जो तुम्हारा था, और देखो हमने कितना सेम टू सेम नेकलेस तुमको लाकर दिया। Were smile with proud and simple joy. और फिर ऐसे मुस्कुराने लगी जैसे बहुत बड़ा काम किया इन्होंने कि वाह हम ऐसा नेकलेस देकर आए इनको जिनको उनको पता भी नहीं चला कि ये वो नेकलेस नहीं है जो इन्होंने मुझे दिया था। तो अभी भी मटिल्डा की जो आदतें हैं ना वो चेंज नहीं हो रही हैं। क्लियर? चलो अब डिसेंटली और कंटेंट वर्ड देखो। Decently is in a way that conforms with generally accepted standards और respectable और moral behavior, सभ्यता से, यानी कि जो नॉर्मल होता है decent. Content in a state of peaceful happiness, संतुष्टि। तो बहुत ही जो एक होता है ना डिसेंट संतुष्टि है उनको कि पैसे चलो फाइनली उधार जो है वो लौटा दिया। मैंने उसे खो दिया था, कैसे? क्योंकि तुमने मुझे उसे लौटा दिया था। तो मटिल्डा कहती हैं मैंने ठीक उसी तरह तुम्हें एक और हार लौटा दिया था, इसके लिए भुगतान करने में हमें दस साल लगे और हमारे लिए आसान नहीं है जिनके पास कुछ भी नहीं है। फिर उनकी दोस्त बोलती हैं, नहीं फिर मटिल्डा ही बोलती हैं, लेकिन अब सब समाप्त हो गया है और मैं संतुष्ट हूँ, अब सब खत्म, लोन वोन सब हो गया, अब मैं संतुष्ट हूँ। मैडम फॉरेस्टर कहती हैं तुम कहती हो कि तुमने मेरे हार के बदले हीरे का हार खरीदा था। तो उनकी दोस्त बोलती हैं तब तुम उसे नहीं पहचान पाई, यानी मटिल्डा कहती हैं तब तुम उसे नहीं पहचान पाई, दोनों एक जैसे थे, गर्व और सरल आनंद से मुस्कुराई कि जैसे बहुत बड़ा काम किया है। अब उनकी दोस्त देखिए क्या बोलेंगी। Madam Forestier was touched, touched in the sense दिल पे लग गई बात उनको, और मैडम फॉरेस्टियर को ऐसा क्यों लगा, उन्हें इतना दुख क्यों हुआ? Took both her hands as she reply, और उन्होंने मटिल्डा के दोनों हाथ अपने हाथ में लिए और उन्होंने कहा mine were false, were not worth over 500 francs. भाई मटिल्डा, जो मैंने नेकलेस तुमको दिया था वो तो नकली था, असली नहीं था। मेरा नेकलेस 500 फ्रैंक से ज्यादा का नहीं होगा। वो नेकलेस जिसके लिए लॉयजल्स के 10 साल गए, जिसके लिए लॉयजल्स ने छत्तीस हजार रुपए खर्च किए, इंटरेस्ट अलग, सब कुछ खो दिया, खुशी, अपनी उम्र, एवरीथिंग, ये था इसका फाइनल एंड। यानी कि मैडम फॉरेस्टियर ने जो हार दिया था वो नकली था, वो असली नहीं था। एक बार अगर मटिल्डा जाके बता देती ना कि मेरी दोस्त को या अपनी दोस्त को कि भाई ये नक-, तुम्हारा नेकलेस मैंने खो दिया है, घुमा दिया है, बता दो उसको कैसे लौटाना, तो तभी पता चल जाता 500 फ्रैंक वो 18,000 में से तो वो दे ही देते, राइट। बहुत आसानी से चीजें ठीक हो जाती। बट वही है ना, इन्होंने सच बोला, झूठ बोलती रही, छुपाया बात को। साथ ही साथ जब इन्होंने नेकलेस लिया था, अगर इतनी खुश नहीं हो जाती ना कि अरे वाह मेरे पे इतना अच्छा लग रहा है, मैं इतनी सुंदर लग रही हूँ, और उसी वक्त पूछ लेती कि क्या ये नेकलेस असली है या you know real diamond है क्या, तो भी उनको क्लियर होता। तो ये सारी चीजें हैं जो उन्होंने कभी सोची नहीं, और अपनी ही you know खूबसूरती को दिखावा करने में या लोगों को दिखाने में कि मैं अमीर हूँ, ये चीजों के चक्कर में क्या हुआ, देखो कितना बड़ा नुकसान हो गया। तो वो जो हार था वो पांच सौ रुपए से ज्यादा का नहीं था, जिसके लिए उन्होंने छत्तीस हजार खर्च किए। क्लियर? ओके चलिए।
सो मैडम फॉरेस्टियर को बहुत दुख हुआ ये सब सुनकर। उन्होंने मटिल्डा के दोनों हाथ को अपने हाथ में लिया और कहा, मेरा हार नकली था। मेरा हार क्या था? नकली था। 500 फ्रैंक से अधिक मूल्य का नहीं था। और इस तरीके से आपका चैप्टर एंड होता है। I hope आपको मजा आया स्टोरी पढ़ने में और बहुत सारी चीजें जो क्लियर हुई होंगी कि क्यों पढ़ी है स्टोरी, बट उसे देख ही लेते हैं कि मैसेज क्या है आखिरकार इस कहानी का। सबसे पहले, one should accept what they are, should be grateful for what they have. हमेशा हर इंसान के पास जो कुछ भी है ना, उसमें संतुष्ट रहना सीखना चाहिए, बहुत बड़ी ज़रूरत है। देखो अगर कभी कोई पूछता है ना कि हर किसी का क्या गोल होता है, तो लोग बोलते हैं हमें घर बनाना है, हमें पैसा चाहिए, या फिर हमको बड़ी नौकरी चाहिए, नाम कमाना है। पता है असली गोल होता क्या है उस सबके पीछे है क्या? वो संतुष्टि है ना। जब तक आप सेटिस्फाइड नहीं होते तब तक आपको लगता ही नहीं आपने कुछ किया है जिंदगी में। तो आप सबका या हम सबका नेचुरल गोल होता ही है अपने आप को संतुष्ट रखना, सेटिस्फाइड रखना। और वो चीज़ अगर हम सीख गए तो डेफिनेटली हम आगे की बहुत सारी चीज़ें अचीव कर लेंगे, वो भी खुशी-खुशी से, है ना। तो जो कुछ है उसको एटलीस्ट पहले रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसमें हमें संतुष्ट रहना चाहिए, फिर आगे की सोचनी चाहिए। Next, false pride is the cause of our sufferings, vanity is an evil. Vanity का क्या मतलब होता है? अपनी ही you know एक अपीयरेंस को लेकर एक घमंड होना कि मैं अच्छा दिखता हूँ या मैं ऐसे दिखूं, लोग मेरी तारीफ करें, वो सारी चीजें। तो यहाँ पर दिया हुआ है false pride is the cause of our sufferings. एक नकली जो घमंड होता है ना, कि दिखावे वाला, वो हमेशा हमको परेशान करता है, कभी उससे खुशी नहीं मिलती है। साथ ही साथ अगर आप ऐसे हो कि आपको शो ऑफ करना पसंद है कि लोग तारीफ करें, तो वो चीज़ सिर्फ कुछ टाइम के लिए होती है, उसके बाद परेशान आपको ही होना पड़ता है। All that glitters is not gold, हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती, है ना। तो अगर इनको लग रहा था कि वो डायमंड नेकलेस है तो वो डायमंड का नहीं था, नंबर वन। नंबर टू, इनको लगता है कि भैया सबसे अच्छी लाइफ होती है you know जब अच्छा लग्जरी हो, डेलिकेसीज हो, अच्छा घर हो, पैसा हो, कपड़े हो, गहने हो, बट वो नहीं था। उनकी लाइफ अच्छी थी बट उनको समझ नहीं आया, उनको तो वही लाइफ अच्छी लगती थी जो चमकती हुई है, है ना। जब इनको समझ आया कि भैया जो मेरे पास था वो भी नहीं होने के बावजूद मैं क्या कर रही हूँ, दस साल कैसे बीते इनके, तब इनको समझ आया होगा कि भाई रियल लाइफ कौन सी अच्छी थी, जो मेरे पास पहले थी वो भी मेरे पास एटलीस्ट कुछ तो था, बट अब तो वो भी नहीं रहा। Clear. Next, one must confess one's mistake. अगर गलती होती है उसको छुपाना नहीं चाहिए, बता देना चाहिए, क्योंकि उसको छुपाने के लिए एक झूठ बोलते हो, फिर उस, उस एक झूठ को छुपाने के लिए सौ झूठ बोलते हो, फाइनली पता चलता है कि इतनी कोई बड़ी बात थी नहीं, सच बोल देना चाहिए था। जैसे अगर ये पहले ही बता देती अपनी दोस्त को कि नेकलेस खो दिया था तो इतने पैसे नहीं जाते, पैसे तो छोड़ो दस साल नहीं जाते उनकी जिंदगी के, खुद तो परेशान हुई, खुद के पति को भी परेशान किया। तो ये चीज़ भी सीखने को मिलती है कि आपको कन्फेस कर देना चाहिए कि हाँ मुझसे गलती हुई है, ठीक है। चलो अब इसी को हिंदी में देखो, फिर वाइंड अप करेंगे। सो हम जो है उसे स्वीकार करना चाहिए, जो हमारे पास है उसके लिए आभारी होना चाहिए। नंबर टू, मिथ्या अभिमान ही हमारे दुखों का कारण है, घमंड एक बहुत बड़ी बुराई है। थर्ड थिंग, हर चमकती चीज सोना नहीं होती। इसको मैंने पूरे अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है कि भैया ऐसे जो लगता है आपको अच्छा है, जरूरी नहीं वो वैसा ही हो। और लास्ट है, अपनी गलतियों को स्वीकार कर लेना चाहिए, बता देना चाहिए कि हाँ भैया मुझसे गलती हुई है। डन, ऑल राइट। चलिए सो, इस तरीके से पूरा चैप्टर जो है उसका रिवीजन हो गया है। आई होप the necklace में सारे इंपॉर्टेंट वर्ड, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सारे कैरेक्टर्स सब कुछ समझ आ गया है। अब मैंने इन द बिगनिंग आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको वेबसाइट के बारे में डिटेल डिस्कशन दूंगी ताकि आप इसी तरीके से बाकी के वीडियोस या कोर्सेज को एक्सप्लोर या एक्सेस कर सको। तो देखो करना क्या है, सीधे जाना है गूगल पे, टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही वेबसाइट स्टार्ट करोगे आपके सामने ये जो पेज है ना वो आ जाएगा आपकी स्क्रीन पे। अब इस पेज पे देखो आपके सामने सारे कोर्सेज हैं। आपको english मीडियम से रिलेटेड कुछ भी पढ़ना है आप क्लिक कीजिए, आपके सामने सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। हिंदी मीडियम का कुछ पढ़ना चाहते हो उस पर क्लिक कर दो। Spoken English course, NTSC, Olympiad, IIT JEE, JEE, then NEET and then you have JAB and CAB. इन सब में से कुछ भी पढ़ना है ना बस क्लिक कर दो, आपके सामने सारी डिटेल आ जाएगी। सपोज आपने डिसाइड किया कि मुझे हिंदी मीडियम का कुछ पढ़ना है, क्लिक कर दो, आपके सामने सारी क्लासेस आएंगी। अब उस क्लास पे क्लिक करो जिसका वीडियो देखना चाहते हो। सपोज आपने क्लिक किया class 10th पे, देखिए सारे सब्जेक्ट्स class 10th के आपकी आंखों के सामने आ जाएंगे। अब आपको जो भी पढ़ना है उस पर क्लिक कर दो। सपोज आपको देखना है Footprints Without Feet, हमारी जो सेकंड बुक चल रही है तो उस पर क्लिक कर दो। आपको कोई और बुक देखनी है, स्प्रिंग ब्लॉसम, फर्स्ट फ्लाइट, कुछ भी उस पर क्लिक कर दीजिए, आपके सामने उससे रिलेटेड टॉपिक्स आ जाएंगे। सपोज आपने फुटप्रिंट्स पे क्लिक किया, आपके सामने उससे रिलेटेड सारे यूनिट्स आएंगे। जिस भी यूनिट पे क्लिक करोगे उसका वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो, इतना आसान होता है वीडियोस तक जाना और पहुंचना और यू नो पढ़ना, उससे सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, सब कुछ बिल्कुल भी टाइम टेकिंग नहीं है। तो जाओ वेबसाइट पे सब कुछ एक्सप्लोर करो और नई नई चीज़ें सीखो ताकि आपका जो ज्ञान है वो भी बहुत ज़्यादा इन्हांस हो। क्लियर? ऑल राइट, चलिए। सो विद दिस हम आ चुके हैं आज के जो टॉपिक है that is the necklace chapter का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। उसके अंत में आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं और इसी के साथ अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक खुद का सबका ध्यान रखिए। Thank you so much for watching. Bye.